एपिसोड वन की स्टार्टिंग में सियामा हाई स्कूल दिखाया जाता है। एक टकला बंदा हमारे मेन कैरेक्टर से कह रहा था, होगा तो तुम मुझसे लड़ने वाला है। और ओगा कहते कि टकले अपना मुँह बंद रख, नहीं तो बच्चा जाग जाएगा। और बाकी स्टूडेंट बातें करने लगते हैं, ये दोनों ही बंदे बहुत ज़्यादा पावरफुल है, अगर आपस में फाइट करेगा तो कौन जीतेगा? और एक बंदा कहता है कि ओगा जीतेगा, ये बहुत ज़्यादा गुस्सेल और बहुत ज़्यादा हरामी बंदा है। और तीसरा बंदा कहता है कि देखो, ओगा को तो पसीना आ रहा है, लेकिन असल में ओगा के ऊपर एक बच्चा होता है जो ओगा पर मूत रहा था। आबे चिल्ला कर कहते हैं मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला। ओगा एक पंच मारता है और दूसरे हाथ से बच्चे को पकड़ता है और कहता है कि मेरा सर कोई टॉयलेट नहीं है जो तुम मुझ पर मुतेगा। और बाकी स्टूडेंट बातें करने लगते हैं, क्या ये ओगा का बच्चा है? और आबे उस बच्चे को पकड़ लेता है और कहते हैं कि हम दोनों फाइट कर रहे हैं तो बच्चे को दूर रख। लेकिन बच्चा उसके सर के ऊपर चढ़ जाता है और ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है, जिस वजह से काफ़ी सारी इलेक्ट्रिक पावर निकलती है। आबे और ओगा दोनों को ही झटके लगते हैं। उसके बाद ओगा अपने फ्रेंड फुरुची के साथ होता है और उसे कहानी की तरह बता रहा था, ये बच्चा मुझे कहाँ पर मिला था। ओगा कहते कि एक हैंडसम और पॉपुलर बंदा रहता था जिसे सब पसंद करते थे। उस दयालु लड़के के पास कुछ बंदे आए थे। फिर दयालु लड़के ने कहा, कमीनो, क्या तुम लोग मरना चाहते हो? और कहानी के बीच में फुरुची कूदता है और कहते मुझे ये तो बता दो, दयालु और पॉपुलर लड़का है कौन? तो मुझे सीधी तरह से क्यों नहीं बताते ये बच्चा है किसका? ओगा फुरुची को पकड़ लेता है और कहते कि मैं तुम्हें बता ही तो रहा हूँ, तुम कहानी के बीच में क्यों कूदे? ओगा अपनी स्टोरी को जारी रखता है और कहते कि वो सारे बंदे दयालु लड़के से माफ़ी मांग रहे थे। फिर दयालु लड़का नदी में जाकर कुछ धोने लगा और तभी दयालु लड़के को एक बंदा दिखा जो पानी में था और वो काफी हट्टा कट्टा था। कहानी के अंदर दोबारा से फुरुची कूदता है और कहते कि हट्टे कट्टे बंदे से तुम्हारा क्या मतलब था, क्या सब कुछ ऐसा ही हुआ था? ओगा कहते कि ऐसा ही हुआ था। ओगा दोबारा से अपनी स्टोरी को जारी रखता है और कहते कि दयालु लड़के ने उस बंदे को आराम से नदी से बाहर निकाला। उसके बाद बड़े प्यार से उसे होश में लाया, लेकिन अचानक से वो बिल्कुल बीच में से कट गया और बीच में एक प्यारा सा बच्चा था। फुरुची चिल्लाकर कहते क्या तुमने उसे बीच में से काट दिया? ओगा कहते कि यार तुम मेरी कहानी के बीच में मत कूद। ओगा अपनी स्टोरी को दोबारा से जारी रखता है और कहते कि हट्टा कट्टा बंदा दोबारा से पानी के अंदर कूद गया। फिर उस दयालु लड़के ने उस छोटे से बच्चे से प्यार से कहा, हे छोटे पिद्दी, क्या तू यहाँ पर खो गया है? और दयालु लड़के को लगा कि वो प्यार से बात नहीं कर रहा। दयालु लड़के ने प्यार से कहा, हे कीड़े, मैं तुम्हें यहाँ पर खा जाऊंगा। उसके बाद वो छोटा बच्चा उस दयालु लड़के को पसंद करने लगा और ओगा कहते कि मेरे साथ ये सब कुछ हुआ था, तुम्हें यकीन नहीं होगा। और फुरुची कहते हैं कि तुम्हारी स्टोरी बहुत ज़्यादा घटिया है, इस छोटे बच्चे को वहीं पर रख कर आते ही इसे पालेगा कौन? और बच्चा रोने जैसे शक्ल बना लेता है। ओगा कहते हैं कि रोने मत देना और एक कीड़े को दिखाते हुए उसे हंसाने की कोशिश करता है, लेकिन इसके बावजूद भी वो बच्चा रोता है और उन दोनों को इलेक्ट्रिक झटके लगते हैं। उसके बाद ओगा कहते हैं कि फुरुची जब भी ये बच्चा रोता है तब इलेक्ट्रिक झटके लगते हैं। और फुरुची कहते हैं कि ये बच्चा काफ़ी ज़्यादा अजीब है। ओगा कहते हैं कि चिल्ला कर बात मत कर, नहीं तो ये दोबारा से रोने लगेगा। और सामने दो बंदे आपस में झगड़ा रहे थे। ओगा कहते हैं कि तुम दोनों चुप रहो, अगर ये बच्चा रोया तो मैं तुम दोनों को रुला दूंगा। और वो बच्चा दोबारा से रोने लगता है और इन दोनों को झटके लगते हैं। उसके बाद ओगा और फुरुची की हालत बहुत ज़्यादा खराब होती है, लेकिन बच्चा बहुत ज़्यादा खुश होता है और उछल रहा था। और फुरुची कहता है कि तुम्हें तो पता ही होगा, हमारे स्कूल कंट्री का सबसे बेकार स्कूल है, इस स्कूल में हमेशा फाइट होती रहती है। क्लास में कुछ बंदे जोर जोर से बातें कर रहे थे और बच्चा रोने जैसी शक्ल बना लेता है ओगा कहते कि फुरुची जल्दी से कुछ कर, नहीं तो हमारे लग जाएंगे। और फुरुची जल्दी से एक ड्राइंग बनाता है और बच्चे को दिखाता है, पर बच्चे को ड्राइंग बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। फुरुची जल्दी से एक टेडी बेयर निकालता है और बच्चे को दिखाता है और कहते कि टेडी बेयर मेरी क्रश के लिए था, लेकिन अब ये तुम्हारा है। पर बच्चे को टेडी बेयर बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। उसके बाद फुरुची और ओगा की हालत खराब हो जाती है। वो दोनों स्कूल में ऐसे ही घूमने लगते हैं और फुरुची कहते कि इस बच्चे को उस बड़े से बंदे के अंदर ही डाल दे, ये बच्चा हमें मार डालेगा। फिर हमें स्कूल कैफे का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पर काफी सारे बंदे खा रहे थे। कैफे के ओनर कहते कि सब कुछ बिक चुका है, बस याकी सुबह ब्रेड बचा है। वहाँ पर जितने भी बंदे होते हैं वो सारे बंदे एक याकी सुबह ब्रेड के लिए आपस में झगड़ाने लगते हैं और लास्ट में दो बंदे बचते हैं। और तभी यहाँ पर ओगा और फुरुची आ जाते हैं। फुरुची कहते हैं कि हम यहाँ पर क्यों आए हैं। ओगा कहते हैं कि तेरे को इतना नहीं पता, जब कोई बहुत ज़्यादा खाना खाता है उसके बाद सोता है। मैं इस बच्चे को बहुत ज़्यादा खाना खिलाऊंगा और फिर सुला दूंगा। लेकिन बच्चा कहाँ पर गया? और बच्चा सामने याकी सुबह ब्रेड को पकड़ लेता है और वहीं पर खेलने लगता है और ब्रेड को सामने फेंक देता है। जितने भी बंदे होते हैं याकी सुबह ब्रेड के लिए आपस में झगड़ने लगते हैं और लिटरली बच्चा बहुत ज़्यादा खुश होता है और उछलने कूदने लगता है। फुरुची कहते हैं कि ये बच्चा फाइट को देखकर तो बहुत ज़्यादा खुश है। फिर सीन चेंज होता है। आसमान में एक पंछी टेलीपोर्ट होकर आता है और पंछी के ऊपर एक लड़की खड़ी होती है और वह लड़की कहती है कि वो मेरे काफी ज्यादा करीब है, मुझे जल्दी से उसे ढूंढना पड़ेगा। स्कूल के बाद होगा फुरुची घर पे होता है और वो दोनों इसी बारे में बात कर रहे थे, इस बच्चे का क्या किया जाए। होगा कहता है कैसा रहेगा, इस गोल्डन बेबी को तू रख ले और फुरुची इसके लिए मना कर देता है। ओगा कहता है कि इस बच्चे को रख लेना और इसी बात पे वो दोनों झगड़ाने लगते हैं। ओगा उस बच्चे को दूर करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, पर बच्चे ने ओगा को पकड़ कर रखा था। ओगा बहुत ज़्यादा गुस्से से कहता है अगर तू मेरी बात को नहीं मानेगा तो मैं तेरे को नर्क में फेंक डालूंगा। और ऐसे खतरनाक धमकी के बाद भी बच्चा काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और ओगा से और भी ज़्यादा चिपकने लगता है। और तभी यहाँ पर वही लड़की आती है जो पंछी के ऊपर थी और वो लड़की कहती है कि मास्टर आपको कभी भी पसंद नहीं करेंगे। ओगा गुस्से से कहते है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, ये घर मेरा है। वो लड़की बड़े प्यार से कहती है मास्टर मेरे पास आओ, मैं आपको घर पे ले जाने के लिए आई हूँ। बच्चा अपना मुंह छुपा लेता है। ओगा हंसते हुए कहता है कि ये बच्चा तेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। और वो लड़की बड़े प्यार से कहती है प्लीज़ मेरे पास आओ, हमारे पास टाइम नहीं है। और साथ ही बच्चे को खींचने लगती है। ओगा हंसते हुए कहता है कि ये लड़का तेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। फुरुची कहते कि ओगा तुम्हें बच्चे से पीछे छुड़ाना है या फिर नहीं। और ये बात सुनने के बाद ओगा उस बच्चे को अपने से दूर करने लगता है और कहते कि वो लड़की तुम्हें लेने के लिए आई है, उसके पास जाओ। लेकिन वो बच्चा जोर जोर से रोने लगता है और सभी को इलेक्ट्रिक झटका लगता है। वो तीनों पूरे जल जाते हैं और लड़की कहती है कि मेरा नाम हिल्डा है और इस बच्चे की मैं मेड सर्वेंट हूँ और ये डीमन किंग का बच्चा है। फुरुची और ओगा कहते हैं कि डीमन किंग का बेटा, और वो दोनों ही बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। और फुरुची कहते हैं कि इंट्रोडक्शन देने के लिए आपका शुक्रिया, आप इसे लेने के लिए आई हो ना मिस हेल्डा, तो इसे ले जाओ। और हेल्डा कहते कि अभी मुमकिन नहीं है, मास्टर ने आपको चुना है एक पिता के तौर पर। डीमन लॉर्ड ने क्या कहा था मैं तुम दोनों को बताती हूँ। फिर सीन पास्ट में जाता है। डीमन किंग कहते हैं मुझे ह्यूमन बिल्कुल भी पसंद नहीं, मैं सभी ह्यूमन को मिटाने वाला हूँ, कल मैं पक्का उन्हें मिटा दूंगा। और डीमन किंग का चमचा कहता है कि कल तो आप डार्क ड्रैगन की शादी में जाने वाले हैं। डीमन किंग कहते हैं कि अगले के अगले दिन मैं पक्का ह्यूमंस को खत्म कर दूंगा। और चमचा कहते हैं कि अगले के अगले दिन आप एक स्पेशल टूर पे जाने वाले हो ना। डीमन किंग कहता है कि यार मैं तो कितना ज़्यादा बिजी बंदा हूँ, लगता है कि ये सब कुछ मुझे अपने बच्चे पे छोड़ना होगा। हेल्डा यहाँ पर आओ, बेलजुबे को अर्थ पर ले जाओ और बेलजुबे जिसे भी चुनेगा उसे इसकी परवरिश करनी पड़ेगी और जब बेलजुबे बड़ा हो जाएगा अर्थ को खत्म कर देगा। फिर सीन प्रेजेंट में आता है। हिल्डा कहती कि ये सब कुछ हुआ था, वैसे मैंने अपने छोटे मास्टर का नाम नहीं बताया, इसका नाम बेलजुबेब है। फुरुची कहते हैं गुड लक ओगा, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। ओगा उसे पकड़ लेता है और कहते हैं कि तू भाग कहाँ पर रहा है। और फुरुची कहते हैं कि घर मेरा है, मैं भागूंगा कहाँ पर। और तभी यहाँ पर वही हट्टा कट्टा बंदा आ जाता है। हिल्डा कहती है कि ट्रांसफॉर्मेशन डीमन है, कैसे इस डीमन का नाम काफी ज्यादा अजीब है, तो इसे मैं एलाइन बुलाऊंगा। हिल्डा कहती है कि ट्रांसफॉर्मेशन डीमन है, ये किसी बंदे या फिर किसी चीज को डायमेंशन के बीच ट्रांसफर करता है। इसने मास्टर को डीमन वर्ल्ड से ह्यूमन वर्ल्ड में ट्रांसफर किया। ओगा सीधे सीधे कह देता है इस बच्चे को मैं नहीं पालने वाला, तो इस बच्चे को ले जाओ। और हिल्डा कहती है कि ठीक है, तो मुझे तुम्हें खत्म करना पड़ेगा, और अपनी लंबी से स्वॉर्ड निकाल लेती है। और ओगा और फुरुची वहां से भागने लगते हैं और ओगा के पीछे बेलजुबे टंगा होता है। ओगा कहते है कि बच्चा अभी भी मेरे पीठ के पीछे टंगा हुआ है। हिल्डा उन दोनों के सामने आ जाती है और कहते है कि तुम दोनों इस डीमन से बचकर भाग नहीं सकते। ओगा और फुरुची दूसरी तरफ से भागने लगते हैं, लेकिन हिल्डा का पंछी उन दोनों के सामने आ जाता है। ओगा उस पंछी को जोरदार लात मारता है और पीछे फेंक देता है। हिल्डा बहुत ज्यादा हैरान थी और कहते कि इसने डीमन बर्ड को लात मारी। फुरुची कहते कि मेरे मन में तेरी इज्जत और भी ज्यादा बढ़ गई है, तूने हम दोनों को ही बचा लिया। हिल्डा उन दोनों के पीछे हाथ मुंह धोकर पड़ गई थी और फाइनली हिल्डा उन दोनों को पकड़ लेती है और तलवार के लगने से ओगा का एक ब्लड ड्रॉप बेलजुबे के ऊपर गिर जाता है और बेलजुबे धीरे धीरे बहुत ज्यादा जोर से रोने लगता है। वहां पर बहुत बड़ा धमाका लगता है और फुरुची कहते हैं क्या वो छोटा बच्चा बहुत ज्यादा गुस्से में आ गया है, प्लीज ओगा को बचा लो। हिल्डा कहते हैं मैं कुछ भी नहीं कर सकती, मास्टर को शांत करना इतना भी आसान नहीं है। जब हमारे छोटे मास्टर इस तरह से गुस्से में आ जाते हैं तब डीमन लॉर्ड के अलावा उसे कोई भी शांत नहीं कर पाता, पर ओगा बेलजुबे को शांत कर देता है और कहते हैं कि असली मर्द कभी भी रोता नहीं, अगर तुम रोए तो लोग तुम्हें कमजोर कहेंगे। हिल्डा बहुत ज्यादा हैरान होती है और कहते कि ऐसा कैसे हो सकता है, उस इंसानी बंदे ने उसे शांत कर दिया, ये तो पहली बार हुआ है। बेलजुबे जल्दी से अपने आंसुओं को हटा लेता है। ओगा जाते हुए कहते कि आगे से रोना मत और मेरे पीछे आने के बारे में सोचना भी मत। लेकिन तभी बड़ा सा बिजली का टावर बेलजुबे के ऊपर गिरने वाला होता है। ओगा जल्दी से जाकर बेलजुबे को पकड़ लेता है। वो बड़ा सा बिजली का टावर उन दोनों के ऊपर गिरने वाला होता है, लेकिन तभी बेलजुबे की पावर रिलीज होती है और धीरे धीरे वो बड़ा सा बिजली का टावर अपने आप ही पिघल जाता है। हिल्डा कहते हैं मुझे यकीन नहीं होता ये बंदा मास्टर से जुड़ गया है। ओगा बेलजुबे को लेकर वहीं पर बेहोश हो जाता है और जब ओगा को हो जाता है, ओगा कहते हैं क्या ये कोई सपना था, अच्छा हुआ कि ये सपना था। लेकिन पास ही में हिल्डा बेलजुबे के साथ होती है। हिल्डा कहती है तुम पूरे दो दिन तक बेहोश रहे थे। ओगा पूरी तरह से चौंक जाता है और कहते हैं कि इसका मतलब ये सपना नहीं था। हिल्डा कहती है कि आज से तुम्हें बेलजुबे को पालना होगा। तो ओगा इस वाला पूरा एपिसोड खत्म होता है। एपिसोड टू के स्टार्टिंग में ओगा बेलजुबे को देख रहा था और वहीं पर दो स्टूडेंट होता है। एक स्टूडेंट कहते हैं कि ओगा कर क्या रहा है, लगता है कि ये हमारा मौका है, जाकर ओगा को पीट देते हैं और दोनों आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन ओगा उन दोनों की पीट देता है और बेलजुबे से कहते हैं कि तुम्हें कौन सा वाला टेडी बेयर पसंद है। बेलजुबे आगे बढ़ता है और अच्छे वाले टेडी बेयर को फेंक डालता है और दूसरे वाले को पसंद करने लगता है। फुरुची कहते हैं कि चल बताओ बेलजुबे, तुम्हें कौन से वाली साइड पसंद है, बुरी वाली साइड या फिर अच्छे वाली साइड। फुरुची जब अच्छे वाली साइड दिखाता है बेलजुबे का रिएक्शन काफी बुरा होता है और जब बुरी वाली साइड दिखाता है बेलजुबे का रिएक्शन काफी ज्यादा अच्छा होता है। फुरुची कहते हैं कि बच्चे बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है, जिन बच्चों को बुरी चीजों से डर लगता है इस बच्चे को बिल्कुल भी नहीं लगता।
उल्टा ही इन चीज़ों को पसंद करता है। ओगा कहते हैं कि इस बच्चे को संभालो, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। बेलजुबे रोते हुए ओगा के पास जाता है और चिपक कर रोने लगता है, जिससे ओगा को ज़ोर का झटका लगता है। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। हमेशा की तरह ओगा की हालत खराब थी और फुरुची कहते हैं कि तुम बेलजुबे को घर पे क्यों नहीं छोड़ देते, तुम स्कूल क्यों ला रहे हो? ओगा बताते कि आज सुबह मेरे घर पे क्या हुआ था। फिर सीन पास में जाता है। हिल्डा बेलजुबे के साथ होती है और ओगा के पेरेंट्स को कहती है, आज से मैं इसी घर में रहने वाली हूँ। और ओगा चिल्ला कर कहती है कि तुम ये सब कुछ क्या कर रही हो? हिल्डा कहती है कि मेरे ख्याल से इस कंट्री में ऐसे ही बर्ताव किया जाता है ना। और ओगा का बाप पूरी तरह से शौक होता है और अपने मन में कहता है, इसने कहा इस कंट्री में, इसका मतलब ये दूसरी कंट्री से है। ओगा की मोम सोचने लगती है कि ये लड़की तो कितनी ज़्यादा क्यूट है, इसके साथ तो एक बच्चा भी है, क्या ये ओगा क्या है? और ओगा की बड़ी बहन सोचने लगती है कि इसके बुक्स तो कितने ज़्यादा बड़े हैं और साथ ही इसके साथ एक बच्चा भी है। हिल्डा कहती है कि सब कुछ करने के बाद तुम मुझे और बेलजुबे को छोड़ना चाहते हो। ओगा का डैड बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और कहते कि ओगा तुमने ये सब कुछ क्या कर दिया, इन सभी के बारे में तुमने हमसे छुपाया था, अब तुम इस लड़की को छोड़ना चाहते हो। और ओगा की मम आगे बढ़ते हुए बेलजुबे को उठा लेती है और ओगा की बड़ी बहन कहती है वैसे तुम कौन सी कंट्री से हो? और हिल्डा कहती है कि मैं डीमन वर्ल्ड से हूँ। ओगा के डैड घुटनों पे आ जाते हैं और कहते हैं कि ओगा की तरफ से मैं तुमसे माफी मांगता हूँ, तुम्हारी और इस बच्चे की जिम्मेदारी ओगा जरूर उठाएगा। और साथ ही ओगा का सर पकड़कर नीचे झुका देता है और कहते हैं कि तुम्हारा स्वागत है इस फैमिली में। फिर सीन प्रेजेंट में आता है। फुरुची कहते हैं कि तुम्हारे तो मजे ही मजे है, तुम उस क्यूट लड़की के साथ रहते हो। ओगा कहते हैं कि मेरी जान यहाँ पर दाव पे लगी है और तुम्हें मजे की पड़ी है। फिर सीन दोबारा से पास्ट में जाता है। ओगा कहते हैं कि तुमने मेरी पूरी फैमिली को पूरी तरह से कंफ्यूज कर दिया। हिल्डा कहते हैं कि छोटे मास्टर ने तुम्हें चुना है और तुम्हें इसे पालना ही पड़ेगा। ओगा कहते हैं कि मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करने वाला। और हिल्डा कहते हैं अगर मैं बेलजुबे को लेकर यहाँ से चली जाती हूँ तो तुम्हें ही खतरा होने वाला है। और बेलजुबे ओगा के पास आ जाता है और चमकती भरी आंखों के साथ ओगा की तरफ देखने लगता है। और हिल्डा कहते हैं कि बेलजुबे चाहता है तुम उसे उठाओ, लेकिन वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करता, इस वजह से बेलजुबे रोने लगता है। हिल्डा कहते हैं अगर तुम बेलजुबे से पंद्रह मीटर से ज़्यादा दूर गए तो तुम्हें इलेक्ट्रिक झटका लगेगा, इसलिए ध्यान से। फिर सीन प्रेजेंट में आता है। वो कहते हैं कि इसी वजह से मैं बेलजुबे को ज़्यादा दूर नहीं रख सकता। और फुरुची कहते कि कल रात हिल्डा कहाँ पर सोई थी। और ये बात सुन के ओगा फुरुची की कुटाई कर देता है। बेलजुबे के सामने तीन बंदे आ जाते हैं और कहते कि ये बच्चा ओगा का है और साथ ही उसे उठा लेते हैं। ओगा कहते कि एक भी कदम पीछे हटाया तो मैं तुम तीनों को ही बहुत ज़्यादा कूटने वाला हूँ। वो तीनों बंदे कहते हैं तुम्हें तो पसीना रहे, लगता है कि तुम हमसे डर गए। और पीछे से दो बंदे आ जाते हैं। इन दोनों बंदों को ट्विन हेडेड ड्रैगन कहते हैं। ये है सानादा ब्रदर्स। फुरुची कहते हैं कि सेकंड ईयर के स्टूडेंट है और यहाँ पर आबे भी आ जाते हैं, आबे द किलर मशीन। आबे कहते कि पिछली बार ओगा तुमने मुझे पीटा था ना, इस बार मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा कूटने वाला हूँ। और यहाँ पर तीसरा बंदा भी आ जाता है, इसे कहते हैं गुड नाइट सिमोकावा। ओगा कहते हैं कि तुम दोनों एक साथ आ जाओ और वो दोनों आगे बढ़ने लगते हैं। ओगा एक पंच मारता है और उन दोनों को ही उड़ा देता है। उसके बाद बारी थी सानादा ब्रदर्स की। एक बंदा ड्रिल मशीन निकाल लेता है और दूसरा बंदा चैनसो निकाल लेता है। वो दोनों आगे बढ़ते हुए कहते हैं कि हम तुम्हें मार डालेंगे। ओगा सिर्फ एक पंच मारता है और दोनों बंदों को जमीन के अंदर घुसा डालता है। जिन तीनों बंदे ने बेलजुबे को पकड़ा था वो तीनों बंदे काफी ज्यादा घबरा जाते हैं और बेलजुबे बहुत ज्यादा खुश होता है। ओगा उन तीनों बंदों को भी नहीं छोड़ता और उन तीनों बंदों को ही बहुत ज्यादा कूटता है और बेलजुबे को बचा लेता है। बेलजुबे का हाथ छूट जाता है और बेलजुबे नीचे गिर जाता है और जोर से रोता है। फिर इलेक्ट्रिसिटी निकलती है रात को ओगा घर पे आ जाता है और कहते हैं मैं घर पे आ चुका हूँ। हिल्डा कहते हैं कि वेलकम बैक डियर. ओगा कहते हैं कि ऐसा मत दिखाओ, जैसे हमारी फैमिली एकदम हैप्पी फैमिली है। ओगा की मॉम कहती है कि तुम्हें पता है खाना हिल्डा ने बनाया है। ओगा की बड़ी बहन कहती है कि हिल्डा सारी चीजों में अच्छी है, वो काफी ज्यादा क्यूट भी है और खाना भी बना सकती है, बस हिल्डा की किस्मत खराब थी जो तुमसे मिली। ओगा की मॉम बेलजुबे को उठा लेती है और कहती है कि तुम नहा लो। हिल्डा कहती है कि चिंता करने की जरूरत नहीं, बाथरूम पंद्रह मीटर के अंदर है तो तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। उसके बाद ओगा अकेले नहाने लगता है और तभी एलाइन ओगा के पास आता है और उसके साथ नहाने लगता है और ओगा कहता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। एलाइन कहते हैं कि मिस हेल्डा ने मुझे यहाँ पर भेजा है, बेलजुबे कितनी दूर है इसके बारे में आपको बताने के लिए। एलाइन कहते हैं वो बारह मीटर दूर है, तेरह मीटर दूर है, चौदह मीटर दूर है, बारह मीटर दूर है और फिर चौदह मीटर दूर है। उसके बाद ओगा नहाकर बाहर आ जाता है और बेलजुबे सो रहा था और तभी यहाँ पर एलाइन आता है और अपनी बॉडी के अंदर से फुरुची को निकलता है और कहते हैं कि फुरुची इस घर पर नजर रख रहा था तो मैंने सोचा फुरुची को मैं अंदर ले आऊं। और फुरुची कहते हैं कि होगा मुझे तुम्हारी चिंता हो रही थी इसलिए मैं यहाँ पर आ गया। हिल्डा कहते हैं कि बेलजुबे बड़ा होकर अर्थ को डिस्ट्रॉय कर देगा। ओगा हंसने लगता है। ओगा के साथ साथ फुरुची भी हंसने लगता है और उन दोनों के साथ साथ एलाइन भी हंसने लगता है। ओगा चिल्लाकर कहते हैं कि तुम दोनों हंसना बंद करो, मैं कितनी बड़ी मुसीबत में हूँ, आखिर मुझे डीमन के बच्चे को क्यों पालना पड़ रहा है। एलान कहते हैं कि जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था तुम शक्ल से ही काफी ज़्यादा बुरे और हरामी बंदे लग रहे थे और हमारे छोटे मास्टर को हरामी और बुरा और ताकतवर बंदा काफी ज़्यादा पसंद है, इसलिए बेलजुबे तुम्हारे पास है। और ओगा कहते हैं कि ठीक है मैं समझ गया, इसका मतलब मुझे अपने से ज़्यादा हरामी बंदे को ढूंढना है, तो बेलजुबे उसके पास चले जाएगा और मैं छुटकारा पा लूंगा। और साथ ही जोर जोर से हंसने लगता है और ओगा के साथ साथ वो दोनों बंदे भी हंसने लगते हैं। फिर सीन चेंज होता है, हमें डीमन वर्ल्ड का सीन दिखाया जाता है। डीमन किंग कुछ बंदों के साथ गेम खेल रहा था और तभी डीमन किंग के पास उसका चमचा आता है और डीमन किंग कहते हैं कि मेरे बेटा कैसा है। चमचा कहते हैं कि माय लॉर्ड हमारे छोटे मास्टर को एक बंदा पाल रहा है और साथ ही उसका फोटो दिखाता है। डीमन किंग कहते हैं कि इसकी शक्ल देखकर मैं पहचान सकता हूँ, एक नंबर का कमीना और हरामी होगा, इसी वजह से बेलजुबे ने उसे चुना होगा। डीमन किंग कहते हैं कि वैसे बेलजुबे का फेवरेट खिलौना उसे मैं देना ही भूल गया, तो ये खिलौना उस तक पहुंचाओ। फिर सीन चेंज होता है, ओगा पूरे चौड़ में स्कूल में अपने से ज्यादा कमीना बंदा ढूंढ रहा था और सभी से पूछ रहा था क्या तू ताकतवर है या फिर तू ताकतवर है। और तभी सारे बंदे अपनी नाक पर हाथ रख लेते हैं और वहां से भाग जाते हैं क्योंकि बेलजुबे ने ओगा के ऊपर टॉयलेट कर लिया था। हिल्डा भी स्कूल में आई थी और हिल्डा आकर ओगा को ढूंढने लगती है और फुरुची कहते हैं कि ओगा यहाँ पर नहीं है, वो कहीं पर गईला है। हिल्डा कहते हैं कि डीमन वर्ल्ड से एक डिलीवरी आई है, ये चीज़ ओगा को दे देना। और तभी पीछे से कुछ बंदे आते हैं और हिल्डा को छेड़ने लगते हैं और तभी हिल्डा अपनी स्वॉर्ड को निकाल लेती है और एक बंदे को लात मारकर खिड़की से बाहर फेंक डालती है। सारे बंदे डर कर भागने लगते हैं और ओगा कहते हैं कि लगता है कि वहाँ पर कोई कमीना और ताकतवर बंदा होगा, हमें वहाँ पर चलना चाहिए। लेकिन सामने से हिल्डा आ रही थी। ओगा कहते कि तो हिल्डा है, लगता है कि हिल्डा तुमने फैसला कर लिया है, तुम किसी भी हालत में बेलजुबे को अपने साथ ले जाओगी तो ठीक है इसे ले जाओ। और ये बात सुन के बेलजुबे रोने जैसी शक्ल बना लेता है और रोने ही वाला होता है और तभी हिल्डा वो खिलौना निकलती है और बेलजुबे को दे देती है, जिस वजह से बेलजुबे रोना बंद कर देता है। ओगा कहते हैं कि इस खिलौने की आवाज़ कितनी ज़्यादा बकवास है, हिल्डा कहते कि इससे छोटे मास्टर को खुशी मिलती है तो ये बकवास नहीं है। और फुरुची कहते कि मेरे पास एक मस्त आइडिया आया है। इस कंट्री की सबसे बेकार स्कूल में सबसे बेकार स्टूडेंट रहते हैं तो खुद सोचो स्कूल का प्रिंसिपल कितना ज़्यादा हरामी और कितना ज़्यादा ताकतवर होगा। ओगा को ये वाला आइडिया एकदम मस्त लगता है। ओगा कहते कि मैंने कभी भी प्रिंसिपल को नहीं देखा और वो तीनों ही प्रिंसिपल के पास जाते हैं, लेकिन प्रिंसिपल तो बहुत ज़्यादा शरीफ होता है। ओगा को वहाँ से निराशा ही हासिल होती है और अचानक से बेलजुबे रोने लगता है और ओगा कहते कि अब क्या हो गया। हिल्डा कहते कि छोटे मास्टर को भूख लगी है। हरामी फुरुची आगे बढ़ता है और कहते है कैसा रहेगा अगर तुम अपना दूध पिलाओ। हिल्डा उसके मुंह पे एक जोरदार घुसा मारती है। हिल्डा कहते कि वैसे छोटे मास्टर को नाइन हेडेड हाइड्रा का दूध पीना पसंद है। नाइन हेडेड हाइड्रा ने सिक्स मिलियन लोगों की जान ली थी, पर पता नहीं इंसानी दुनिया में क्या मिलेगा। हिल्डा सभी लोगों को दूर करते हुए आगे जाती है और एक दूध का डिब्बा खुलती है और बेलजुबे को देती है। बेलजुबे बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, लेकिन एक बंदे की वजह से दूध नीचे गिर जाता है और दूसरा बंदा उस दूध को कुचल देता है। इस वजह से बेलजुबे बहुत ज़्यादा रोने लगता है और सभी को इलेक्ट्रिक झटका लगता है। शाम को ओगा और बेलजुबे एक जगह पर बैठे होते हैं। ओगा कहते हैं कि एक असली मर्द कभी भी रोता नहीं, तो तुम्हें नहीं रोना है। और तभी बाइक पर दो बंदे बैठ कर आते हैं और बेलजुबे को उठा कर ले जाते हैं। वो बंदा कहते हैं कि हमने तुम्हारा बच्चा उठा लिया है और ओगा उसके पीछे जाने लगता है और कहते हैं मुझे पंद्रह मीटर से ज़्यादा दूर नहीं रहना है, नहीं तो बेलजुबे रोने लगेगा। ओगा के पास एलाइन आता है और कहते हैं कि तुम मेरा इस्तेमाल कर सकते हो। ओगा एलाइन के अंदर चले जाता है और एलाइन अपनी फुल स्पीड में उन दोनों के सामने आ जाता है। वो दोनों ही सानाटा ब्रदर्स थे। वो दोनों ही एलाइन को ठोक देते हैं। उसके बाद उतर कर कहते हैं क्या ये बंदा मर गया। और तभी एलाइन के अंदर से ओगा निकलता है और कहते हैं कि तुम दोनों को मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। ओगा बेलजुबे को अपने सर के ऊपर बिठा लेता है और उन दोनों को एक जोरदार पंच मारता है और कहते हैं कि बेलजुबे इस बार तुम नहीं रोए। और तभी बेलजुबे का खिलौना टूट जाता है। इस वजह से बेलजुबे रोता है और इलेक्ट्रिक झटका लगता है। तो गाइस ये वाला एपिसोड खत्म होता है। एपिसोड थ्री की स्टार्टिंग में बेलजुबे बहुत ज़्यादा भूखा था, इसलिए ओगा बहुत सारे रेस्टोरेंट में जाता है, पर सारे रेस्टोरेंट वाले ओगा को मना कर देते हैं क्योंकि ओगा के सर के ऊपर बहुत बड़ा वाला बेलजुबे था। बेलजुबे बहुत ज़्यादा भूखा था, इसलिए बेलजुबे जोर से रोता है और बहुत सारी इलेक्ट्रिसिटी निकलती है और अचानक से ओगा उठ जाता है और कहते हैं कि इसका मतलब ये बस एक सपना था, अगर मैं जल्दी कुछ नहीं किया तो ये सपना सच हो जाएगा, मुझे बेलजुबे को किसी हरामी बंदे को देना पड़ेगा, तब मेरा पीछा छूट जाएगा। उसके बाद ओगा तैयार होकर स्कूल के लिए निकलने वाला था और हिल्डा कहते कि याद से बेलजुबे को पांच बार दूध पिला देना। ओगा कहते क्या ये मिल्क तुम्हारा है। और ये बात सुनने के बाद हिल्डा अपनी जूती निकाल कर उसके सर पे दे मारती है और कहते कि पाउडर मिल्क है। ओगा कहते कि इसका मतलब तुम्हारे पास बिल्कुल भी मिल्क नहीं है। हिल्डा अपनी दूसरी जूती निकाल कर भी ओगा के सर के ऊपर दे मारती है और कहते कि तुम्हें बेलजुबे को बिल्कुल सही टेम्परेचर में दूध को पिलाना पड़ेगा। और ओगा कहते हैं कि भला मुझे सही टेम्परेचर कैसे पता चलेगा। उसके बाद ओगा स्कूल की तरफ निकल जाता है और रास्ते में बेलजुबे बहुत ज़्यादा जोर से रोने लगता है। ओगा को इलेक्ट्रिक झटका लगता है। ओगा वहीं पर रास्ते में बैठ जाता है और कहते अगर तुम्हें भूख लगी है तो मुझे बता सकते हो, रोने का क्या मतलब है। और रास्ते पर तीन औरतें जा रही थी और वो तीनों औरतें बातें करने लगती है, ये बंदा कितना ज़्यादा बुरा है, अपने बच्चे को रास्ते पर बैठा के दूध पिला रहा है। ओगा उन तीनों की तरफ़ गुस्से से देखता है और वो तीनों औरतें बहुत ज़्यादा डर जाती है। उसके बाद ओगा स्कूल की तरफ़ चले जाता है, लेकिन ओगा पाउडर मिल्क भूल गया था। फिर मैं स्कूल के ब्रेक का सीन दिखाया जाता है। फुरुची कहते हैं मैं पूछना तो नहीं चाहता, पर क्या तुम ठीक हो? ओगा कहते हैं कि मैं कहीं से भी ठीक लग रहा हूँ और साथ ही बैग को देखने लगता है, क्योंकि बेलजुबे रो रहा था, उसे भूख लगी थी। बैग के अंदर पाउडर मिल्क नहीं होता है। ओगा कहते हैं कि फुरुची जल्दी से मिल्क ढूंढो, नहीं तो बेलजुबे रोने लगेगा। और तभी यहाँ पर एलाइन आ जाता है। ओगा कहते कि एलाइन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? फुरुची कहते कि आज मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है। और फिर सीन पास्ट में जाता है। एलाइन फुरुची के घर पे आता है और कहते कि मैं आज से यहीं पर रहने वाला हूँ, मेरा नाम बाथिम एलाइन है। और फुरुची कहते हैं कि तुम्हारे कहने का क्या मतलब है, तुम यहाँ पर क्यों हो? बाथिम कहते हैं कि वो सब कुछ करने के बाद भी तुम चीज़ों का अनदेखा कर रहे हो। और फुरुची की फैमिली को बहुत बड़ी वाली गलतफहमी हो जाती है। और बातें कहते हैं कि जब तुम मेरे अंदर थे मुझे काफ़ी ज़्यादा अजीब महसूस हो रहा था। हिल्डा ने एक रहने के लिए जगह ढूंढ ली तो मुझे भी एक जगह ढूंढनी थी, तो फिर मैं तुम्हारे घर आ गया, चलो एक साथ इस घर पे रहते हैं। फिर सीन प्रेजेंट में आता है। फुरुची की इस दुख भरी कहानी को ओगा बिल्कुल भी नहीं सुन रहा था। ओगा कहते कि मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, बेलजुबे रोने वाला है, कोई तो मिल्क ढूंढ के रहा। और तभी बातिम अजीब से हरकतें करने लगता है और कहते हैं फुरुची शायद तुम्हारे पास मिल्क हो सकता है, और उसे पकड़ने लगता है और फुरुची चिल्लाने लगता है। ओगा दौड़ते हुए मिल्क को ढूँढने लगता है और स्कूल कैंटीन में जाता है और कहते हैं मुझे मिल्क दो, लेकिन स्कूल कैंटीन में कोई भी नहीं होता। और ओगा को सामने वेंडिंग मशीन दिखती है। ओगा कहते हैं कि वेंडिंग मशीन में जरूर मिल्क होगा, पर सारा का सारा मिल्क बिक चुका था। ओगा कहते हैं कि मुझे मिल्क जैसा कुछ ना कुछ ढूंढना पड़ेगा जिसे पीकर बेलजुबे शांत हो जाए, नहीं तो ये रोने लगेगा और मेरे को इलेक्ट्रिक झटका लगेगा। ओगा दूध जैसे चीज को ढूँढने लगता है पर ओगा को कुछ भी नहीं मिलता। और पीछे से तीन बंदे आते हैं और एक चीज को खरीदने वाले होते हैं जो बिल्कुल दूध जैसी थी। ओगा जल्दी से जाता है और वो चीज खरीद लेता है और कहते हैं कि माफ करना पर ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। और तीनों बंदे बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं कि तू बहुत ज़्यादा मार खाने वाला है। ओगा कहते हैं कि मैंने सॉरी बोल दिया ना, और उन तीनों बंदों को ही कूट डालता है। बेलसुबे ने बहुत सारा मिल्क पी लिया था और ओगा कहते हैं कि तुमने तो बहुत सारे पी लिया, लगता है कि अब मुझे खुद के पैसे खर्च करने पड़ेंगे। इसका मतलब गाइस आप लोग समझ सकते हो ओगा ने उन तीनों को ही लूट लिया था। उन तीनों में से पहला बंदा कहता है कि तुमने बहुत बड़ी गलती की है, तुमने मिस्टर कांजाकी का सारा योगर्ट खरीद लिया। इसका मतलब उस अजीब से मिल्क का नाम योगर्ट था। वैसे दोहराने में थोड़ी सी गलती हो सकती है, मुझसे गलती नहीं गलतियां होती है, इसलिए एडजस्ट कर लेना गाइस। दूसरा बंदा कहता है कि कांजाकी बहुत ज्यादा खतरनाक है, उसने जिन जिन को भी अपनी किक मारी है वो तो हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं या फिर उनके हाथ पैर टूट चुके हैं, वो बहुत ज्यादा खतरनाक बंदा है। ओगा बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और कहते हैं कि इसका मतलब वो मुझसे ज्यादा हरामी होगा, अब मैं उसे बेलजुबे को दे दूंगा और मैं फ्री हो जाऊंगा, मेरा तो चेक पॉट लग गया। आखिर वो कांजाकी कहाँ पर मिलेगा? फिर सीन चेंज होता है। Abe the killing machine, Sanada brothers, good night Shimokawa Kanzaki के पास आए होते हैं और वो चारों कहते हैं फर्स्ट ईयर के ओगा ने हमें बहुत ज्यादा पीटा है, वो बहुत ज्यादा खतरनाक, तेज और पावरफुल है, अगर उसे एक असली मॉन्स्टर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। क्या हम चारों यहाँ से जा सकते हैं? कांजाकी का बॉडीगार्ड शिरोयामा उन चारों को बहुत ज्यादा पीटता है और वो चारों कहते हैं यह थर्ड ईयर के स्टूडेंट की पावर। और कांजाकी योगर्ट पीने में बिजी था। कांजाकी कहते हैं कि ओगा तो काफी इंटरेस्टिंग बंदा है। ओगा भी कांजाकी को ढूंढते ढूंढते थर्ड ईयर की क्लास में आ चुका था। सामने जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो सारे ओगा से डरने लगते हैं और वहां से भाग जाते हैं। सामने चार बंदे बैठे होते हैं।
ओगा कहते कांजाकी कहाँ पर है? वो चारों बंदे बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। ओगा एक बंदे की तरफ़ देखता है और वो बंदा बहुत ज़्यादा डर जाता है और कहते हैं कि मुझे माफ़ करना, मुझे किसी के बारे में नहीं पता और वहाँ से भाग जाता है। कांजाकी योगर्ट के पैकेट को फुलाता है और उछाल कर एक जोरदार किक मारता है और वो किक सीधे सिरोयामा को लगती है। कांजाकी कहते हैं कि ये खतरनाक ड्रॉप किक थी और वहीं पर चारों बंदे होते हैं। वो चारों बंदे कहते हैं कि कांजाकी तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है। कांजाकी कहते हैं कि सिरोयामा, तुम्हें क्या लगता है कोई फ़र्स्ट ईयर का स्टूडेंट मुझे हरा पाएगा? सिरोयामा से नासुमे नाम का बंदा कहता है कांजाकी बिल्कुल भी नहीं हारेगा, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और कांजाकी कहते हैं कि ठीक है, उस कचरे को मैं साफ़ करूँगा। और उन चारों बंदों को एक फोकर की किक पड़ जाती है और तभी क्लास में ओगा आता है और कहते हैं कि यहाँ पर कांजाकी रहता है। और वहाँ पर जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो अजीब नज़र से ओगा की तरफ़ देखने लगते हैं। ओगा कहते हैं कि मैंने पूछा यहाँ पर कांजाकी रहता है और कांजाकी कहते हैं कि मैं कांजाकी हूँ, तो बताओ फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट मुझसे क्या बात करनी है। ओगा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहते हैं कि दिखने से बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, मेरा तो जैकपॉट लग गया। स्टूडेंट बातें करने लगते कि इसकी हँसी तो कितनी ज़्यादा अजीब है और पीछे वो तीनों बंदे भी आ जाते हैं और कहते हैं कि मिस्टर कांजाकी यही वो बंदा है जिसने आपकी फेवरेट योगर्ट खरीद ले। एक बंदा सामने आता है और कहते हैं कि तुम मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला रहे हो। ओगा कहते हैं कि साइड में हो जा भी, मुझे तुमसे काम नहीं है। वो बंदा गुस्सा हो जाता है और एक पंच मारने वाला होता है और तभी शिरोयामा उसके हाथ को पकड़ लेता है और कहते हैं ओगा मैंने तुम्हारे बारे में सुना है, तुम्हें कांजाकी से आखिर क्या काम है। ओगा सोचने लगता है कि मुझे कांजाकी को क्या कहना चाहिए, मैं उसे ऐसा कह सकता हूँ, ये रहा तुम्हारा बच्चा, इसे संभालो और मेरे पास मत आने देना। ओगा खुद से कहते हैं कि मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकता, मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। शिरोयामा ने जिस बंदे का हाथ पकड़ा था वो बंदा बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा था अपने हाथ को छुड़ाने के लिए। पीछे से फुरुची निकलता है और कहते हैं कि हम तो यहाँ पर मिस्टर कांजाकी की सेवा करने के लिए आए हैं। ओगा कहते हैं कि तुम क्या कह रहे हो। फुरुची ओगा के कान में कहता है कि पागल मत बनो, हमें बचने के लिए करना ही पड़ेगा। ओगा भी हाँ कर देता है और कहते हैं कि हम यहाँ पर कांजाकी की सेवा करने के लिए आए। कांजाकी कहते हैं कि इंटरेस्टिंग, मैं ताकतवर लोगों का हमेशा स्वागत करता हूँ। शिरोयामा कहते हैं कि इस बंदे पर हम भरोसा नहीं कर सकते, हमें तो ये भी नहीं पता ये ताकतवर है या फिर नहीं, ये बस एक फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट है। कांजाकी कहते कि ठीक होगा, अपनी पाव को साबित करो, अगर तुम शिरोयामा को नहीं हरा पाए तो तुम काफी कमजोर हो, अगर तुमने शिरोयामा को हरा दिया तो तुम मेरी टीम को ज्वाइन कर सकते हो। ओगा कहते कि मैं तुम्हें हराने वाला हूँ और शिरोयामा कहते कि अभी पता चल जाएगा। ओगा सिर्फ एक पंच मारता है, सिर्फ और सिर्फ एक पंच, और शिरोयामा वहीं पर लेट जाता है। फुरुची सोचने लगता है कि ओगा तो लड़ने में एकदम बेस्ट है और नासुमे सोचने लगता है कि इसका पंच तो कितना ज्यादा पावरफुल है, सिर्फ एक पंच से शिरोयामा को जमीन पे गिरा दिया। कांजाकी तालियां बजाने लगता है और कहते हैं कि तुम ताकतवर हो और तभी शिरोयामा कहते हैं कि मैं अभी तक हारा नहीं हूँ, मैं आपका बॉडीगार्ड हूँ और मैं इतनी आसानी से नहीं हार मानूंगा। लेकिन कांजाकी उसे एक जोरदार किक मारता है और कहते हैं मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं। फुरुची सोचने लगता है कि ये बंदा तो कितना ज्यादा बुरा है, लेकिन ओगा तो बहुत ज्यादा खुश होता है और शिरोयामा कहते हैं कि मिस्टर कांजाकी ये बंदा बहुत ज्यादा खतरनाक है, ये आपसे कुछ छुपा रहा है। मिस्टर कांजाकी आपके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। और कांजाकी कहते हैं कि ठीक है यहाँ पर खड़े हो जाओ। शिरोयामा अपनी पूरी ताकत लगा देता है और जैसे तैसे खड़ा हो जाता है। कांजाकी कहते हैं कि तुमने बढ़िया किया, अब विंडो से नीचे कूद जाओ। और ये बात सुन के शिरोयामा को बहुत बड़ा वाला शौक लगता है। कांजाकी कहते हैं कि सब लोग तालियां बजाओ। होगा मेरे पास तुम्हारे लिए काम है, आगे बढ़ो और कचरे को साफ कर दो। और साथ ही बेलजुबे के सर के ऊपर हाथ रखने लगता है। ओगा कहते हैं कि तुम बेलजुबे के लायक नहीं हो, मैं तुम्हें साफ करने वाला हूँ। ओगा कांजाकी के मुंह पे एक जोरदार पंच मारता है और कांजाकी दूर जाकर गिरता है। फुरुची बहुत ज्यादा घबरा जाता है और कहते हैं ओगा तुमने ये क्या कर दिया। कांजाकी उठता है और कहते हैं कि तेरी हिम्मत कैसे हुई, और साथ ही योगर्ट की बोतल को ऊपर फेंकता है और एक जोरदार किक मारता है, लेकिन ओगा आराम से उसकी किक को पकड़ लेता है और उसे घुमाने लगता है और खिड़की से बाहर फेंक डालता है। कांजाकी के सारे साथी पूरे शौक होते हैं। उसके बाद ओगा और फुरुची स्कूल की छत के ऊपर होते हैं और बाथीम योगर्ट पी रहा था और वहीं पर तात्सुमे भी होता है। तात्सुमे कहते हैं कि ओगा तुम तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो, कांजाकी से भी ज्यादा इंटरेस्टिंग, लेकिन मुझे नहीं लगता थर्ड ईयर के स्टूडेंट तुम इतनी आसानी से छोड़ने वाले हैं। और तभी बेलजुबे को बहुत ज्यादा भूख लगती है और वो जोर से रोता है। उसके बाद वही होता है जो हमेशा होता है, ओगा को जोरदार झटका लगता है। तो कैसे वाला एपिसोड खत्म होता है। बेलजुबे एपिसोड फोर। बेलजुबे रो रहा था और ओगा कहते कि इसे हो क्या गया है, ये बार बार क्यों रो रहा है। हिल्डा कहते कि हमारे छोटे मास्टर को नींद आ रही है, अच्छे फादर होने के नाते तुम उसे सुलाओगे। ओगा कहते कि मुझसे नहीं हो पाएगा और बेलजुबे दोबारा रोता है और रो रो कर अपने आप ही ओगा के ऊपर सो जाता है। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। ओगा एक बड़े से समुद्र में होता है। ओगा कहते कि मैं एक समुद्र में कैसे हो सकता हूँ, लगता है कि ये कोई सपना होगा। तो ठीक है ओगा जल्दी से उठ जा। फिर ओगा उठ जाता है। ओगा के चारों तरफ पानी ही पानी था। ओगा कहते कि यहाँ पर चल क्या रहा है, यहाँ पर क्या बहुत ज़्यादा बाढ़ आई है। और तभी हिल्डा आती है और कहती है ओगा तुम उठ गए, ये सारा पानी नहीं है, ये मेरे छोटे मास्टर बेलजुबे का सुसु है, ये बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल सुसु है, ये गंदा सुसु नहीं है। छोटे मास्टर हर साल सिर्फ एक ही बार इस तरह से सुसु करते हैं। जब ऐसा सीन डीमन वर्ल्ड में आता है, दूर दूर से डीमन इस सुसु को देखने के लिए आते हैं। अच्छा हुआ गया सिर्फ देखने के लिए आते हैं, पीने के लिए नहीं। हिल्डा कहते हैं कि इंसानियत को खत्म करने का पहला कदम है, हमारे छोटे मास्टर तो अपने सुसु से ही पूरे अर्थ को खत्म कर देंगे। ओगा चिल्लाकर कहते हैं कि इतनी देर तक सुसु करने वाला है। और तभी यहाँ पर बातिम आ जाता है और फुरुची को निकलता है। फुरुची निकलने के बाद कहते हैं कि प्लीज मुझे कोई बचाओ, मैं पानी के अंदर डूब जाऊंगा। और बातिम कहते हैं कि फुरुची इस कमाल के सीन को दिखाने के लिए मैं तुम्हें यहाँ पर लाया हूँ। ओगा कहते हैं कि हिल्डा इस चीज़ का कुछ ना कुछ करो। और हिल्डा कहते कि लगता है कि मुझे कुछ करना पड़ेगा। और नेक्स्ट सीन में सारा पानी चले गया था, सॉरी सारा पानी नहीं, सारा सुसु चले गया था। और हिल्डा ने बेलजुबे के ऊपर कुछ लगा दिया था। हिल्डा कहती है कि डीमन वर्ल्ड का एक मैजिकल आइटम है, इस मैजिकल आइटम की वजह से मास्टर का सारा सुसु दूसरे डायमेंशन में चले जाएगा। ओगा कहते कि जो भी हो लेकिन हमारा शहर तो बच गया। हिल्डा कहते कि शहर जरूर डूबेगा, जिस डायमेंशन में मैं सुसु भेज रही हूँ वो डायमेंशन भी पूरी तरह से भर जाएगा सिर्फ दो तीन घंटे में। फुरुची कहते कि ठीक है तो तुम दूसरे डायमेंशन में जोड़ देना। हिल्डा कहती कि मैं ऐसा नहीं कर सकती, अभी तो छोटे मास्टर बिल्कुल ठीक है लेकिन ये चीज़ जल्दी टूट जाएगी। ओगा कहते कि मैं जल्दी से जल्द कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, फुरुची अपने ढाई सौ ग्राम का दिमाग इस्तेमाल करो और कुछ ना कुछ सोचो। और फुरुची कहते कि इसके बारे में मैं कुछ नहीं कर सकता और इन सभी चीज़ों के अंदर मैं नहीं घुसना चाहता। ओगा गुस्सा हो जाता है और कहते कि तुम जापान को डूबता हुआ देखना चाहते हो क्या। फुरुची कहते कि तुम उसके फादर हो तो तुम्हें सोचना चाहिए। और तभी बात थी टीवी को ऑन कर देता है और टीवी में एक ऐड चल रहा था। ऐड में बताया जा रहा था एक मैजिकल डायपर जो बच्चे के सुसु को पूरे दस घंटे तक रोक सकती है। ओगा कहते कि ठीक है मैं समझ गया, मैं इस मैजिकल डायपर को खरीदूंगा। बातें चैनल को चेंज कर देता है और दूसरे चैनल में बताया जा रहा था एक बैंक के अंदर रॉबरी हुई है। ओगा कहते मैं यहाँ से जा रहा हूँ जापान को बचाने के लिए। फुरुची तुम्हें पूरे घर को साफ करना है, मुझे तुम पर भरोसा है, तुम ये कर सकते हो।
उसके बाद ओगा वहाँ से निकल जाता है बेलजोबे को लेकर। घर पर हिल्डा और फुरुची दोनों अकेले बचते हैं। हिल्डा कहते हैं कि तुम उसकी मदद क्यों कर रहे हो, और फुरुची कहते हैं कि क्योंकि वो मेरा दोस्त है। फुरुची अपने मन में कहते हैं कि मैं कितना ज़्यादा कूल और हैंडसम लग रहा हूँ, लगता है कि मैं हिल्डा को अपनी बना सकता हूँ। फुरुची कहते हैं कि उस बंदे के साथ एक बच्चे को पालना कितना ज़्यादा मुश्किल होता होगा, है ना। उसके बाद फुरुची तो अपने इमेजिनेशन की दुनिया में ही खो जाता है। हिल्डा कहते हैं कि तुमने बिल्कुल सही कहा, मैं बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ, और वो दोनों हंस हंस के बातें करने लगते हैं। लेकिन ये वाली बात सुन के हिल्डा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है कि तुमने अभी क्या कहा, मैं अपने छोटे मास्टर की सेवा को बोझ नहीं समझती, मेरा जन्म इसीलिए हुआ था ताकि मैं अपने छोटे मास्टर की सेवा कर सकूँ, मैं अपने काम पर गर्व करती हूँ, तेरे जैसा बंदा ये कभी नहीं समझेगा, इस बार मैं तुम्हें छोड़ती हूँ, अगली बार बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी। और ये कहने के साथ ही हिल्डा वहाँ से निकल जाती है। हिल्डा कहती है कि उस बंदे को मैंने सारी बातें क्यों कही, और फुरुची उसके पीछे जाने लगता है। फिर सीन चेंज होता है, ओगा एक स्टोर में जाता है जहाँ पर तात्सुमे पार्ट टाइम जॉब कर रहा था। ओगा कहते हैं मुझे मैजिकल डायपर चाहिए। नात्सुमे कहता है कि मैजिकल डायपर इंटरनेट के अंदर बहुत ज़्यादा मशहूर हो गई है, इस वजह से सारी की सारी बिक गई है, लेकिन मैं तुम्हें डायपर के दूसरे ब्रांड दिखा सकता हूँ, ये वाले भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ओगा तुमने तो कमाल कर दिखाया है, तुमने कांजाकी को सिर्फ एक पंच से हरा डाला, तुमने टी के के एच के एक मेंबर को हरा दिया। टी के के एच के अंदर चार बंदे रहते हैं, पहले बंदे का नाम तोजो, दूसरे का कुनाइडा और तीसरे का कांजाकी और चौथे का हिमेकावा। सभी के नाम के फर्स्ट लेटर से ये टी के के एच ग्रुप बनता है। लेकिन ओगा उसकी बातों पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहा था। नात्सुमे कहते हैं कि ठीक है मैं यहाँ से जा रहा हूँ और स्टोर के बाहर चले जाता है। ओगा कहते हैं कि बेलजुबे तुम्हें कौन से वाले डायपर पसंद है, और उसके सर के ऊपर पहनने लगता है। और तभी स्टोर के ऊपर रॉबरी होती है। गुंडे कहते हैं कि सब लोग अपने हाथ को ऊपर कर लो, और स्टोर के अंदर हिल्डा भी आ जाती है और पीछे पीछे फुरुची भी आ जाते हैं, वो दोनों पकड़े जाते हैं। रॉबर्स कहते हैं कि यहाँ पर तो काफी कम लोग हैं और फुरुची सोच लगता है कि मैं कहाँ पर फंस गया। फिर सीन चेंज होता है, बातें मस्त बैठकर टीवी दिख रहा था, टीवी में न्यूज़ सुनाई जाती है, ड्रग स्टोर के अंदर रॉबरी हुई है और सारे लोगों को बंदी बना लिया गया है। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे, हम आपको लाइव रिपोर्टिंग दिखाएंगे। हमारी जानकारी के अनुसार स्टोर के अंदर दो हाई स्कूल स्टूडेंट है, एक छोटा सा बच्चा है और कुछ लोग हैं। नात्सुमे कहते कि होगा तुम अंदर हो, अब तुम पता नहीं क्या करने वाले हो। रॉबर्स आपस में बातें करने लगते ही हमें चारों तरफ से पुलिस ने घेर लिया है, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है, जब तक हमारे पास बंदी है पुलिस हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। वो चारों रॉबर्स अपनी तारीफें करने लगते हैं और कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा खतरनाक रॉबर्स है, हमने बुरे से भी बुरा काम किया है, इसलिए तुम लोग ये मत सोचना कि हमें संभाल सकते हो। वो चारों अपने नाम बताते हैं, पहले का नाम ओयामा, दूसरे का रियुजाकी, तीसरे का ज़ेनकुवा, चौथे का सानोमिया और ये इसका लीडर है। सानोमिया कहते कि हमारा नाम बनता है ओ आर जेड थ्री। सानोमिया कहते कि जब तक कि हम लोग हांगकांग नहीं पहुंच जाते तुम लोग मेरे बंदी हो। और फुरुची कहते कि ये लोग तो कितने ज़्यादा बुरे हैं, इन लोगों ने बहुत बुरे बुरे काम किए हैं, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। और तभी ओगा आगे बढ़ने लगता है। फुरुची कहते कि तुम क्या कर रहे हो। ओगा कहते कि लोग बहुत ज़्यादा बुरे हैं, बेलजोबे को मैं इन लोगों को दे दूंगा। ओगा कहता है कि बताओ तुम लोग कितने ज़्यादा बुरे हो। और सानोमिया कहते हैं कि तुम तो बुरे जोश में हो, मुझे तुम पसंद आए इसलिए हम तुम्हें बताएंगे। ओगा कहते हैं कि मुझे लगता है कि तुम चारों बहुत ज़्यादा शानदार हो। सबसे पहले ओयामा आगे बढ़ती है और कहती है कि मैं जब तुम्हारी उम्र की थी तब मैं बहुत ज़्यादा खतरनाक थी, मैं स्कूल की सारी विंडोज़ को बिल्कुल इस तरह तोड़ देती थी और इसके ग्लास लेकर इस तरह मैं बालों को साफ़ करती थी। और ओगा फुरुची से पूछता है कि यह बुरा काम है और फुरुची कहते हैं कि थोड़ा सा तो बुरा काम है। सानोमिया ओयामा को पंच मारता है और कहते हैं कि तुम्हारा काम बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता। और यूजाकी कहते हैं कि ठीक है, मेरी बारी, अब मैं बताता हूँ। मैं इस यामा हाई स्कूल का एक स्टूडेंट था और इस यामा हाई स्कूल का सबसे बड़ा गुंडा भी था। ओगा कहते हैं कि मैं भी इस यामा हाई स्कूल से हूँ और यूजाकी कहता है कि इसी वजह से तुम्हारा चेहरा काफ़ी ज़्यादा खतरनाक लग रहा है। मेरे समय में इस यामा हाई स्कूल में चार सबसे खतरनाक बंदे थे, लेकिन सानोमिया बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहते हैं कि अपनी बकवास कहानियाँ सुनाना बंद करो और साथ एक जोरदार पंच मारता है। जैनकुआ कहते हैं कि ठीक है, अब मेरी बारी। जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो मैं बहुत बड़ा चोर था। मैं फेंसेस और मेन होल कवर जैसी चीज़ें चुराता था और हाल ही में मैंने एक बहुत बड़ा हाथ मारा है। पुरानी नदी के पास जो टावर था वो पूरा टावर मैंने चुराया है। ओगा कहते कि माफ़ करना, पर उस टावर को तो मैंने गिराया था। और फुरुची धीरे से कहते कि चारे लोग इतने ज़्यादा निकम्मे हैं, इन लोगों से कोई बुरा काम भी नहीं होता। अगर तुम्हारी बात की जाए तो तुम तो बहुत ज़्यादा बुरे हो। और तभी सानोमिया कहते कि ठीक है, अब मेरी बारी, सब लोग बेकार है, पर मैं काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट हूँ। सानोमिया कहते हैं कि जब मैं बैंक को लूटता हूँ तो मैं लोगों को डराने के लिए ये करता हूँ और साथ ही गन चलाने लगता है। और बेलजुबे को गन बहुत ज़्यादा पसंद आती है, इसलिए बेलजुबे गन को पकड़ लेता है। और सानोमिया कहते हैं कि हे बच्चे, गन को छोड़ दे। और तभी बेलजुबे का मैजिकल आइटम गन के होल से जुड़ जाता है। सानोमिया कहते हैं कि सब कुछ ठीक है, इस बच्चे को मैं बंदी बना लूंगा और पुलिस वाले मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे, इस बच्चे के साथ मैं आराम से भाग सकता हूँ, मैं तो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट हूँ। और फुरुची कहते कि होगा तुम्हारा काम तो हो गया। और ओगा कहते कि यह बंदा अगर बेलजुबे को हांगकांग ले जाता है तो हमारा शहर डूबने से बच जाएगा। और तभी बेलजुबे जोर जोर से रोने लगता है और सबको इलेक्ट्रिक झटका लगने लगता है। हिल्डा बेलजुबे की तरफ ही देख रही थी और अपने बचपन की यादों को याद करने लगती है। बेलजुबे काफ़ी रो रहा था और हिल्डा बेलजुबे को चुप करा रही थी। उसके बाद हिल्डा डीमन किंग के पास होती है। डीमन किंग कहते हैं कि मेरे सारे बच्चे काफ़ी ज़्यादा जिद्दी है, अगर तुम उनकी इच्छाओं को पूरी करोगी तो वो सारे तुम्हारे पास आएंगे अपनी इच्छाओं को पूरी करवाने के लिए। मैं यकीन से कह सकता हूँ तुम उनके अच्छे मॉम बन सकती हो। और ये वाली बात हिल्डा को काफ़ी पसंद आती है। फिर सीन प्रेजेंट में आता है। हिल्डा खड़ी हो जाती है और कहती है कि अगर तुम्हें छोटे डीमन किंग का फादर बनना है तो तुम्हें काफ़ी सारी क्वालिटीज़ होनी चाहिए। तुम्हें छोटे डीमन किंग को पालना है और बड़ा करके इंसानियत को ख़त्म करना है, क्या तुम ये कर सकते हो? और सानोमिया कहते कि हाँ मैं करूँगा, अगर मैं यहाँ से बाहर निकलने में कामयाब रहता हूँ तो। जैनकाओ कहते कि औरत मुझे काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रही है, ये खतरनाक हो सकती है। सानोमिया कहते कि चिंता मत करो, बाहर ले जाकर इस बच्चे को मैं कचरे में फेंक दूंगा। और हिल्डा बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और कहती है कि मैं तुम्हें हांगकांग भेजती हूँ और साथ एक चुटकी बजाती है और यहाँ पर हिल्डा का पैट आ जाता है दीवार को तोड़ते हुए। ओगा भी खड़ा हो जाता है और बेल्जो को पकड़ लेता है। ओगा कहते है कि यहाँ से सीधे मैं तुम्हें हांगकांग भेजूंगा और एक जोरदार पंच मारता है। और फुरुची कहते हैं कि ये तो रॉबर से भी लड़ सकता है, लेकिन तभी बेल्जोबे का प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है और मैजिकल आइटम टूट जाता है। सुसुकी प्रेशर की वजह से बेल्जोबे पीछे जाकर टकराने वाला होता है। हिल्डा जोर से चिल्लाती है, लेकिन तभी ओगा बेल्जोबे को बचा लेता है। अब हिल्डा को भी लगने लगता है कि ओगा बेल्जोबे के लिए बेस्ट है। ओगा कहते हैं कि इसके बारे में कुछ करो, अगर तुम्हें बेल्जुबे की मोम बनना है तो। और डीमन किंग ने हिल्डा से यही बात कही थी। हिल्डा अपने पंछी पर बैठ जाती है और कहती कि ओगा मेरे साथ चलो, हम दोनों ही समुद्र पे जाते हैं। उसके बाद ओगा जापान को बचाने में कामयाब हो जाता है। ओगा कहते हैं कि तुम तो बहुत ज़्यादा बुरी हो, तुम पहले भी बता सकती हो, हम पहले भी समुद्र पर आ सकते थे। तो गाइस वाला एपिसोड खत्म होता है। एपिसोड फाइव की स्टार्टिंग में हमेशा की तरह बेल्जुबे रो रहा था। ओगा कहते हैं कि आखिर तुम चाहते क्या हो, और बेल्जुबे अपने खिलौने की तरफ इशारा करता है। ओगा कहता है कि ये खिलौना बहुत ज़्यादा शोर करता है और साथ ही बेल्जुबे को गाने सुनाने लगता है और बेल्जुबे को गाने पसंद आते हैं। बेल्जो वहीं पर सो जाता है। ओगा कहते हैं कि ये मेरा चांस है, मैं भी सो सकता हूँ, लेकिन पैर लगने की वजह से वायर निकल जाता है और बहुत ज़्यादा जोर से आवाज़ होती है। ओगा की बहन गुस्से से दरवाज़ा खोलती है और कहती है तुम आधी रात को कर क्या रहे हो, पड़ोसी डिस्टर्ब हो जाएंगे, गाने को बंद करो। फिर बेल्जुबे उठ जाता है और उठने के साथ ही रोने लगता है। अगले दिन ओगा स्कूल में होता है। ओगा के सामने दो बंदे होते हैं। वो दोनों बंदे कहते कि ओगा क्या तुम हमें घूर रहा है, तुम्हें क्या लगता है हम तुमसे डर जाएंगे। लेकिन कुछ ही देर में उन दोनों को पता चल जाता है ओगा तो सो रहा है। आबे और शिमोकावा कहते हैं कि हमारे पास यही चांस है। ओगा की कुटाई कर देते हैं और साथ ही अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन ओगा उठ जाता है और उन दोनों की धुलाई कर देता है और कहते हैं कि तुम दोनों को क्या लगा, मुझे पीट सकते हो। उसके बाद ओगा फुर्जी के पास जाता है। फुर्जी सैंडविच खा रहा था। ओगा उसका सैंडविच छीन लेता है और खाने लगता है। ओगा के हाथ में अजीब सा रेड कलर का सिंबल होता है। पीछे से हिल्डा आ जाती है और कहती है कि ये तो वही है, मुझे पता है कि ये क्या है। और ओगा कहती है कि तुम कहाँ से आ गई। हिल्डा कहती है मैं छोटे मास्टर के लिए पाउडर मिल्क लेकर आई हूँ, छोटे मास्टर को भूख लगी होगी। ओगा कहती है कि सारी बातों को छोड़ो, मुझे बताओ ये सिंबल आखिर है क्या। हिल्डा कहती है कि जेबुल सिंबल है, अगर आसान शब्दों में बताया जाए तो तुम्हारे और छोटे मास्टर के बीच का रिश्ता है। हिल्डा कहती है खुद को काफी ज्यादा लकी समझो। ओगा कहते कि सिंबल मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा। और फुरुची कहते कि मैं कुछ पूछ सकता हूँ क्या, आखिर डीमन लॉर्ड को पेरेंट्स की जरूरत ही क्यों, वो बिना पेरेंट्स के भी तो इंसानियत को खत्म कर सकता है। ओगा कहते कि इसके बारे में तो मैंने सोचा ही नहीं। और बातें कहते कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, पेरेंट्स बिल्कुल वेसल की तरह होते हैं। सीधे शब्दों में कहा जाए तो वेसल जितना ताकतवर होगा डीमन लॉर्ड भी उतना ही ताकतवर होगा। और फुरुची कहते हैं कि इसका मतलब ये सिंबल ताकत को दिखाता है। बातें कहते कि महान फुरुची आप तो कितने ज़्यादा जीनियस हो, सही जवाब देने पर मैं आपको एक गिफ्ट देने वाला हूँ। और फुरुची कहते कि इसकी कोई भी जरूरत नहीं। बातें कहते कि सिंबल छोटे मास्टर के लगाव के साथ बढ़ता जाएगा। हिल्डा कहते कि अगर तुम किसी से फाइट करोगे तो ये ताकत और भी ज़्यादा बढ़ती जाएगी और तुम डीमन लॉर्ड की असली ताकत के और ज़्यादा करीब पहुंचते जाओगे। ओगा कहते कि मुझे ये सिंबल पसंद नहीं, इसे मैं कैसे हटा सकता हूँ। और फुरुची कहते कि सीधी सी बात है, अगर तुम किसी से फाइट नहीं करोगे तो ये धीरे धीरे अपने आप ही मिट जाएगा। और ओगा कहते कि मैं कसम खाता हूँ मैं किसी से भी फाइट नहीं करूँगा और बिल्कुल एक आम इंसान बन जाऊँगा, फिर सभी लोग मेरी तारीफें करेंगे और फिर बेल्जुबे भी चले जाएगा और मैं आराम की ज़िंदगी जीऊँगा। और फुरुची कहते कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। ओगा गुस्सा हो जाता है और उसे एक पंच मारता है। बातें कहता है कि अभी आपने वादा किया था। ओगा कहते कि मैं इसके बारे में तो भूल ही गया था। हिल्डा कहते कि मुझे लगा ही था ये मास्टर के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। फिर सीन चेंज होता है।
हिमेकावा के पास एक बंदा आता है और कहता है कि जैसा आपने कहा था, ये रही ओगा की वाइफ की फ़ोटो। और हिमेकावा के पास दो लड़कियाँ होती है, वो दोनों लड़के कहते कि ये लड़की तो काफ़ी क्यूट है और इसके बड़े बड़े है। और तभी यहाँ पर बहुत सारे गुंडे आ जाते हैं और गुंडों का लीडर कहते हैं कि हम तुम्हें यहाँ पर पीटने वाले हैं, लेकिन हिमेकावा बिल्कुल भी नहीं डरता। हिमेकावा कहते कि बताओ मैं तुम सबको कितने पैसों में खरीद सकता हूँ। और गुंडों का लीडर कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है हम सब बिकाऊ है। हिमेकावा कहते हैं कि अपने चारों तरफ़ देखो और उस बंदे के सारे साथी बिक गए थे और उसे ही घेर लेते हैं। हिमेकावा कहते हैं कि तुम्हारे लिए मेरे पास एक काम है, तुम्हें इस लड़के को ढूंढ के लाना है। अगले दिन सनाडा ब्रदर्स आपस में बातें कर रहे थे। हिमेकावा कुछ खतरनाक करने वाला है, लगता है कि ओगा का खेल खत्म और सामने ओगा होता है। सनाडा ब्रदर्स काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं, लेकिन ओगा कहते हैं कैसे दोस्तों, लड़ना बुरी बात है और वहाँ से चले जाता है। शिरोयामा और नात्सुमे आपस में बातें कर रहे थे, हमें कांजाकी से मिलने के लिए जाना चाहिए। और पास ही में शिमोकावा और आबे बातें करते हुए जा रहे थे कि ओगा भाग गया, पता नहीं उसे क्या हो गया है, लेकिन वो किसी से फाइट नहीं कर रहा, लगता है कि ये हिमेकावा का काम है। और नात्सुमे कहते हैं मुझे लगा ही था टी के के एच का ग्रुप का एक मेंबर हार चुका है तो बाकी मेंबर इस तरह से चुप थोड़ी बैठेंगे। सीन चेंज होता है। ओगा कहते हैं कि जब एक मर्द वादा करता है तो उसे कभी नहीं तोड़ता और मैंने भी वादा किया है, अब मैं फाइट नहीं करूंगा, तो बेलजुबे तुम भी वादा करो कि तुम आगे से नहीं रोगे। और बेलजुबे भी वादा करता है, यानी कि अपनी मुंडी हिलाता है। और दूसरी तरफ हिल्डा और बातें बातें कर रहे थे और बातें कहते कि मैंने जेबुल स्पेल के बारे में ओगा को बता दिया है, क्या कोई दिक्कत तो नहीं? हिल्डा कहती कोई दिक्कत नहीं, अगर मास्टर ओगा दूर हो जाते हैं तो इससे मुझे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। बातें कहते कि आप दोबारा से यही कह रही है। और हिल्डा कहते कि अगर ऐसा होता है तो मुझे पता चल जाएगा ओगा कोई खास पर्सन नहीं है। ओगा के पीछे काफ़ी सारे लोग पड़ जाते हैं ओगा को पीटने के लिए। ओगा भागने लगता है और कहते हैं कि मैं बिल्कुल भी फाइट नहीं करने वाला। और सामने नदी आ जाती है और वो बंदे कहते हैं कि तुम क्या करने वाले हो, अब तुम नदी में कूदोगे क्या? और ओगा कूद जाता है और कहते हैं कि मैं तैर के पार कर सकता हूँ। और फुरुची इत्तेफाक से हिल्डा से मिल जाता है और कहता है कि क्या इत्तेफाक है, हम दोनों मिल गए, इतनी अच्छी बात है ना मिस हिल्डा। हिल्डा कहते हैं मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? और फुरुची कहते हैं कि मेरा घर इसी तरफ है तो हम दोनों एक साथ चलते हैं। और तभी सामने हिमेकावा का चमचा आ जाता है और कहते हैं कि हिमेकावा ने कहा है ओगा की वाइफ को पकड़ने को, तो तुम ही हो ना ओगा की वाइफ। और साथ ही अटैक कर देते हैं और सामने से हिल्डा कुछ भी नहीं करती। और नेक्स्ट टाइम फुरुची की आँख खुलती है, फुरुची का अजीब सी जगह पर होता है। फुरुची कहते हैं कि हिल्डा जल्दी से उठ जाओ, तुम उठ क्यों नहीं रही, क्या तुम ठीक तो हो ना? और चमचा कहते कि ये लड़की अभी तक नहीं उठी, तुम दोनों को नहीं पता तुम दोनों कैसी हालत में हो, मैं तुम्हारे हाथों को जला दूंगा। और तभी पीछे से हिमेकावा आता है और उसे एक जोरदार लात मारता है और कहते कि ये लड़का है कौन? और चमचा कहते कि ओगा का दोस्त है। और हिमेकावा उसे पीटने लगता है और कहते कि तुम्हें क्या लगा मैं बहुत ज़्यादा खुश हो जाऊंगा अगर तुम ओगा के दोस्त को पकड़ लाओगे, मेरा एक परफेक्ट प्लान था, तुमने वो परफेक्ट प्लान खराब कर दिया। चमचा बार बार माफ़ी मांगने लगता है। हिमेकावा कहते कि सॉरी से कुछ भी नहीं होने वाला। हिल्डा होश में आ जाती है और कहती कि मैं अपनी बॉडी को नहीं हिला पा रही, लगता है कि इन लोगों ने मेरी बॉडी के अंदर कुछ डाला है। हिमेकावा कहते कि अपने सेलफोन से ओगा को कॉल करो और मुझे दे दो।
और हिल्डा कहती है कि मेरे पास कोई भी सेलफोन नहीं है और ये सेलफोन क्या है। हिमेकावा गन से फायरिंग करने लगता है और गन के अंदर से अजीब सा लिक्विड आता है और जिससे कपड़े फटने लगते हैं। हिमेकावा कहती है कि इसमें तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है और फुरुची बजाने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन दो बंदे फुरुची को पकड़ लेते हैं। हिमेकावा कहते हैं कि सचमुच इसके पास तो सेलफोन नहीं है और फुरुची कहते हैं कि तुम्हें सेलफोन चाहिए ना, मेरे पास सेलफोन है। और सीन चेंज होता है, ओगा उन सभी बंदों से बचकर भाग रहा था। ओगा कहते कि मैंने वादा किया है तो मैं वादे को नहीं तोड़ने वाला। और सामने आबे और सिमोकावा आ जाते हैं। सिमोकावा और आबे कहते हैं कि इसे चलो पीटते हैं, हमारे पास बहुत ज़्यादा अच्छा चांस है। और तभी ओगा को कॉल आता है और आबे और सिमोकावा ओगा को पीटने की बातें कर रहे थे। ओगा चिल्लाकर कहते कि मुझे आवाज़ नहीं आ रही, साइड में बैठ जाओ, मुझे बातें कर लेने दो। हिमेकावा कहते कि तुम्हारी वाइफ और तुम्हारा दोस्त मेरे पास है, मुझे तुमसे सौदा करना है, इसलिए मेरे पास आ जाओ। सिमोकावा और आबे साइड में बैठे होते हैं बिल्कुल भीगी बिल्ली की तरह। उसके बाद काफ़ी सारा टाइम बीत जाता है। हिमेकावा कहते हैं कि बहुत सारा टाइम बीत चुका है, ओगा कहाँ पर है? और फुरुची कहते हैं कि वो यहाँ पर नहीं आने वाला, उसने वादा किया है, वो किसी के साथ भी फाइट नहीं करेगा। हिमेकावा उसे एक जोरदार लात मारता है और कहते हैं कि अपना बकवास मुंह बंद रखो। फुरुची हिल्डा से कहते हैं कि वो जरूर आएगा, मुझे उस पर यकीन है। और एक बंदा आकर कहते हैं कि बाहर एक हट्टा कट्टा बंदा है जो अंदर घुसे आ रहा है। और फुरुची कहते हैं कि मैंने कहा था ना ओगा जरूर आएगा, लेकिन जब फुरुची देखता है फुरुची का मुंह खुला का खुला ही रहता है क्योंकि यहाँ पर बात ही आया था। हिमेकावा कहते हैं कि बुरा हुआ, टाइम लिमिट खत्म हो चुकी है। और फुरुची चिल्लाकर कहते हैं कि बेवकूफ़ ओगा, तुम कहाँ पर हो, हमें बचाने के लिए जल्दी से आओ। और बाथरूम के अंदर ओगा होता है। ओगा अंदर से ही चिल्लाकर कहता है कि तुमने किसे बेवकूफ़ कहा, मैं तुम्हें बाद में छोड़ूंगा नहीं। और साथ ही बाहर निकल कर कहते हैं तुम सभी लोग किडनैप हो चुके हो। और बहुत सारे पंचेस मारने लगता है और कुछ ही देर में आधे लोगों को ऐसे ही हरा देता है। हिमेकावा कहते हैं कि मुझे तुम काफ़ी ज़्यादा पसंद आए, बताओ तुम्हें कितने पैसे चाहिए, तुम्हें जितने भी पैसे चाहिए मैं तुम्हें दे दूंगा, तुम मेरी साइड पे आ जाओ। अगर हम दोनों मिल गए तो इस यामा हाई स्कूल पर राज कर सकते हैं और सब लोग हमारे नीचे काम करेंगे। लेकिन ओगा कहते हैं कि आखिर तुम हो कौन। और ये बात सुनने के बाद हिमेकावा के चमचे कहते हैं कि तुम हिमेकावा को नहीं जानते, स्कूल के चार सबसे खतरनाक लोगों में से एक। ओगा उन दोनों को लात मारकर दीवार में घुसा देता है। हिमेकावा कहते हैं कि चलो हम दोनों फाइट करते हैं, तुम्हारे दोस्त और तुम्हारे वाइफ की कोई भी कीमत नहीं। और ओगा को गुस्सा दिलाने लगता है और कहते हैं अगर तुम्हें गुस्सा आ रहा है तो तुम मुझे पंच मारो। ओगा उसे एक जोरदार पंच मारता है। हिमेकावा दीवार के ऊपर जाकर भिड़ता है। ओगा कहते हैं कि तुम्हारे पेट के ऊपर कुछ था है ना। हिमेकावा खड़ा हो जाता है और कहते हैं कि इसमें काफी ज्यादा मजा आ रहा है और उस पर एक जोरदार अटैक आता है, पर ओगा उसे आराम से रोक लेता है। और हिमेकावा कहते हैं कि तुम फंस गए, ये एक स्टन गन है और जोरदार शॉक देने लगता है। और शॉक खत्म होने के बाद ओगा कहते हैं कि शॉक तो काफ़ी ज़्यादा कम था, जब बेल्जबर होता है इसे ज़्यादा शॉक मिलता है। हिमेकावा अपने चमचों से कहता है कि उसके दोस्त और उसकी वाइफ पर अटैक करो, लेकिन हिल्डा उठकर उन सभी को पीट डालती है। हिल्डा कहते हैं कि मुझे पता चल चुका है तुम किस काबिल हो। ओगा कहते कि मैंने कहा था एक मर्द को अपने वादे को निभाना चाहिए, लेकिन अगर उसके दोस्त मुसीबत में हो और दूसरा दोस्त उसे अकेला छोड़ दे तो वो मर्द नहीं कहलाएगा। ओगा की काफ़ी सारी पावर रिलीज होने लगती है और ओगा एक जोरदार पंच मारता है। हिमेकावा सीधे दीवार पर भिड़ता है। हिमेकावा ने अपने पेट के ऊपर एक लोहे की प्लेट लगाई थी, वो लोहे की प्लेट भी टूट जाती है और ओगा का वो निशान भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था।
हिल्डा कहती है कि तुम्हारी ताकत तो पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। उसके बाद बातें कहते हैं कि आप इस बार काफ़ी ज़्यादा खुश है ना? और हिल्डा कहती है कि काफ़ी ज़्यादा शानदार है, उसकी पावर लाजवाब है। ओगा ने अपने पंच के साथ बिल्डिंग में ही छेद कर दिया था। ओगा और फ्रूची एक जगह पर बैठे होते हैं। ओगा की नज़र अपने हाथ पे जाती है। ओगा कहते हैं कि निशान तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, मैं तो इसे कम करना चाहता था। तो कैसे वाला एपिसोड खत्म होता है। एपिसोड सिक्स के स्टार्टिंग में ओगा बहुत ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसका जेबल सिंबल कम हो गया था। हिल्डा कहते हैं कि तुम इतने ज़्यादा खुश क्यों हो? ओगा कहते हैं कि इसे देखो और रोना शुरू कर दो। हिल्डा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहते हैं कि इसे तुमने बड़ी मुश्किल से बढ़ाया था, तुमने कम क्यों कर लिया? और ओगा कहते मैं अच्छे से रहूँगा तो ये अपने आप ही कम हो जाएगा और धीरे धीरे पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। मैंने फैसला कर लिया है, मैं पूरे हफ्ते बैठ कर सिर्फ और सिर्फ वीडियो गेम खेलूंगा और फिर जेबुल सिंबल पूरी तरह से गायब हो जाएगा। लेकिन हिल्डा उसका वीडियो गेम ही तोड़ डालती है और ओगा चिल्लाता ही रह जाता है। ओगा कहते हैं कि मैंने गेम के अंदर बड़ी मुश्किलों से लेवल अप किया था, तूने मेरा पूरा हफ्ता खराब कर दिया। हिल्डा कहती है कि रोना बंद कर दो, मैं तुम्हारे लिए अच्छे खिलौने लेकर आई हूँ, तुम और मास्टर दोनों ही एक साथ खेल सकते हो, वहाँ पर खड़े मत रहो, मेरी मदद करो। ये सारे खिलौने डीमन वर्ल्ड से हमें मास्टर के जागने से पहले इस गेम को पूरा करना पड़ेगा, उसके बाद तुम दोनों मिलकर इस गेम को खेलना। वो दोनों ही उस गेम को बनाने लगते हैं और गेम बनने के बाद ओगा से गलती से गेम एक्टिवेट हो जाता है और हिल्डा उसे बाहर निकलने की कोशिश करती है, लेकिन वो दोनों ही गेम के अंदर फंस जाते हैं। हिल्डा कहते हैं कि हम लोग यहाँ पर पूरी तरह से फंस गए हैं। ओगा कहते हैं मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा, चलो मुझे बताओ ये गेम किस तरह से काम करता है। हिल्डा कहती है मैं तुम्हें बताऊंगी तब भी तुम समझोगे नहीं, तुम एक नंबर के गधे हो। और उन दोनों की बातें उस केज से बाहर नहीं आ रही थी, अंदर ही रह रही थी। हिल्डा कहते कि गेम की मैनुअल बुक हमें समझा देगी। मैनुअल बुक कहती है मान लो तुम लोग किसी पिकनिक पे गए हो और तुम लोगों को एक मैजिकल बेस्ट दिखता है और तुम लोग उस मैजिकल बेस्ट को पकड़ना चाहते हो तो तुम इस्तेमाल कर सकते हो पोर्टेबल बेस्ट कैप्चर केज। ओगा कहते है कि तुमने कहा हम दोनों यहाँ पर फंस गए हैं तो हम दोनों बाहर कैसे निकल सकते हैं। मैनुअल बुक कहती है बाहर निकलने के लिए की ब्लॉक को बिल्कुल सही फिट करना पड़ेगा। हिल्डा कहते हैं कि हम लोग बाहर नहीं निकल सकते, की ब्लॉक बाहर है और गेम को बाहर से खेला जा सकता है, अंदर से नहीं। हिल्डा कहते हैं कि हम दोनों ही पूरी तरह से मास्टर पर निर्भर है, अगर मास्टर गेम को पूरा कर लेते हैं तभी हम बच पाएंगे। वो दोनों ही चिल्ला चिल्ला कर बेलजुबे को उठाने लगते हैं और कुछ देर के बाद बेलजुबे उठ जाता है। ओगा कहते हैं कि बेलजुबे तुम्हें हमें बचाना होगा, पीछे गेम है उसे पूरा करो, हम लोग बच जाएंगे। वो दोनों इशारों से बेलजुबे को समझाने लगते हैं और बेलजुबे गेम के पास चले जाता है। हिल्डा कहते हैं कि छोटे मास्टर तो कितने ज़्यादा समझदार है, जब भी कोई नया गेम आता है मेरे छोटे मास्टर जल्दी समझ जाते हैं। बेलजुबे एक ब्लॉक उठाता है और उसे टेबल के नीचे डालने लगता है। ओगा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है लेकिन बेलजुबे जल्दी समझ जाता है और उसे एक शेप के अंदर डालने लगता है, पर वो शेप गलत था, पर बेलजुबे बिल्कुल भी नहीं मानता और ब्लॉक को जोर जोर से मारने लगता है। फिर होना क्या था, ब्लॉक टूट जाता है। ओगा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहते हैं कि इसका मतलब ज़िंदगी भर मैं इस छोटी सी जगह पर रहने वाला हूँ, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने दे सकता। और इस वजह से ओगा की डीमन वाली पावर रिलीज होती है। ओगा एक जोरदार पंच मारता है और उस केज को सिर्फ एक पंच से तोड़ डालता है। हिल्डा कहते हैं कि मास्टर से दूर होने के बावजूद भी तुमने इतनी सारी ताकत का इस्तेमाल किया। ओगा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहते हैं कि तुमने देखा मैंने इस केज को तोड़ डाला। हिल्डा कहते हैं कि तुम्हारा जैबुल स्पेल भी पहले वाले फॉर्म में आ चुका है। ओगा को बहुत बड़ा शौक लगता है। ओगा कहते कि कैसे हो सकता है। और हफ्ता खत्म होने के बाद ओगा स्कूल जाता है। होरजी कहते हैं तुम्हारा हफ्ता कैसे गुजरा। ओगा कहते हैं कि मेरा हफ्ता बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा, मेरा जैबुल स्पेल काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था लेकिन ये थोड़ा सा ठीक ठाक हो चुका है। और साथ ही हिल्डा ने मेरा प्यारा गेम सिर्फ़ एक ही झटके में तोड़ डाला था। लेकिन जो भी हो जेबुल स्पेल काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है। अगर मैं दो तीन दिन तक किसी के भी साथ फाइट ना करूँ तो ये पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। फुरुची कहते हैं कि ऐसा कभी हुआ है कि तुमने फाइट ना की हो, तुम्हें हमेशा गुस्सा आता रहता है। और तभी होगा दोबारा गुस्सा हो जाता है और कहते हैं कि बताओ तुम मेरी मदद करोगे या फिर नहीं। और फुरुची कहते हैं कि तुम दोबारा गुस्सा हो गए, लेकिन आखिर वो चीज़ है क्या? और ओगा कहते हैं कि वो डीमन वर्ल्ड के खिलौने हैं। बेल्जो में बहुत सारे खिलौने निकल कर बाहर फेंकता है और फुरुची कहते हैं कि सारे खिलौने बिल्कुल नॉर्मल लगते हैं और एक नोटबुक को निकल कर खोलता है। अंदर से एक टेंटिकल निकलता है और फुरुची को अंदर खींचने की कोशिश करता है और गलती से फुरुची का पैर एक मेंढक के ऊपर पड़ जाता है और मेंढक ब्लास्ट कर जाता है। ओगा कहता है कि तुमने अभी देखा ना, खिलौने कितने ज़्यादा नॉर्मल है, लेकिन मैं चाहता था तुम भी खिलौने का मजा लो, लेकिन इन सारों खिलौनों को वापस करना पड़ेगा, नहीं तो कोई गड़बड़ भी हो सकती है। लेकिन बेलजुबे एक बॉक्स को खोल देता है, बॉक्स के अंदर बहुत सारी रोशनी निकलती है और बेलजुबे एक डॉक्टर में बदल जाता है। ओगा और फुरुची नर्स में बदल जाते हैं। ओगा और फुरुची दोनों ही बावले हो जाते हैं और कहते हैं कि ये सब कुछ क्या हो गया, हम दोनों नर्स कैसे बन गए। और बॉक्स के अंदर से एक आवाज़ आती है, चलो गेम को शुरू करते हैं। ये गेम तब तक नहीं खत्म होगा जब तक कि डॉक्टर किसी को ठीक ना कर दे। फुरुची कहता है कि डॉक्टर का रोल तो बेलजुबे प्ले कर रहा है, लेकिन बेलजुबे भला किसी को ठीक कैसे ही करेगा। और फुरुची ओगा दोनों का मुँह उतर जाता है। ओगा कहता है कि अगर मैं किसी से फाइट करता हूँ तो ये सिंबल बढ़ता जाता है, अगर मैं लोगों की मदद करूँ और उन लोगों को ठीक करूँ तो ये सिंबल पूरी तरह से गायब हो जाएगा। ये कितना ज़्यादा मज़ेदार है, अब मैं एक आम इंसान बन सकता हूँ। चलो जाकर लोगों की मदद करते हैं। महान डॉक्टर बेलजुबे, मुझे यकीन है आप लोगों को ठीक कर सकते हैं। फुरुची कहते हैं कि वैसे इस चीज़ का इस्तेमाल कैसे करते हैं। और ओगा कहते हैं कि इस चीज़ की कोई भी ज़रूरत नहीं, और दोनों नर्स के ऑफिस में जाते हैं। और मैं क्या बताऊं, नर्स ऑफिस की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। फुरुची कहते हैं कि नर्स का ऑफिस है या फिर लड़ाई का मैदान, यहाँ पर तो सारी चीज़ें टूटी फूटी हुई है। ओगा कहते हैं कि बैग के अंदर देखते हैं, बैग के अंदर मेडिसिन होगी जिससे हम लोगों को ठीक कर सकते हैं। सिस्टम कहता है ये है मैजिकल बैंडेज, इसे लगाने से बहुत ज़्यादा पावर बढ़ जाती है, लेकिन ज़्यादा देर तक लगाए रखना खतरे से खाली हो सकता है। लेकिन बेलजुबे तो बैंडेज को लगाकर खेलने लगता है और बैंडेज फूलने लगती है। यहाँ पर दो बंदे नर्स का दरवाज़ा खोलते हैं और कहते हैं कि चलो नर्स के ऑफिस के अंदर जाकर लंच बॉक्स खाते हैं और बेलजुबे बैंडेज को उन दोनों की तरफ फेंक देता है और बैंडेज ब्लास्ट कर जाता है। ओगा कहते हैं कि बढ़िया, हमें दो पेशेंट्स मिल गए हैं, इन दोनों का इलाज हम कर सकते हैं। और ओगा का जेबुल सिंबल बढ़ जाता है। ओगा कहते हैं कि सब कुछ क्या हो गया, मेरा जेबुल सिंबल बढ़ गया। सिस्टम कहते हैं कि वार्निंग, अगर बैंडेज को ज़्यादा मैजिकल पावर वाले लोग इस्तेमाल करेंगे जिससे बैंडेज फट जाएगा और लोग आप पर हंसेंगे। ओगा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहते हैं कि सिस्टम की ऐसी की तैसी, सिस्टम तो पहले भी बता सकता था। फुरुची कहते हैं कि शांत हो जाओ, हमें कोई दूसरी काम की चीज़ ढूंढनी चाहिए। और सिस्टम कहते हैं कि ये है पहली चीज़ मैजिकल बीड्स। अगर आपके जानवर के पेट के अंदर कोई दिक्कत है तो इस मैजिकल बीड्स का इस्तेमाल करें जिससे आपका जानवर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। पर वार्निंग, इसका इस्तेमाल इंसानों पर बिल्कुल भी ना करें। और ओगा कहते हैं कि हमें कुछ ऐसा चाहिए जो इंसानों पर यूज हो सके। सिस्टम कहते हैं कि दूसरा item baby dragon cooling spray, अगर आपको आग की वजह से चोट लगी है तो ये बेबी ड्रैगन आपको राहत दिलाएगा। लेकिन वार्निंग, बेबी ड्रैगन का मूड खराब रहा तो ये आप पर आग उगलेगा और आपको जला डालेगा। तीसरा आइटम यूनिकॉर्न सुई, ये लोहे की भी आर पार हो सकती है। और चौथा item the black cat x-ray machine. पांचवा आइटम एस मार्क। होगा कहते कि ये चीज क्या है? सिस्टम कहते कि ये है एक्सप्लोजन कॉर्बकोर, एक धमाका होगा और सब कुछ धूल में मिट जाएगा। फुरुची और ओगा कहते कि तुम्हारे पास कोई भी ढंग की चीज नहीं है, तुम बस बेकार हो। ओगा कहते कि यहाँ पर दो बंदे हैं, इन दोनों को ठीक करते हैं। फिर सीन चेंज होता है। Sanada brothers, Abe the killing machine, good night Shimokawa, वो चारों मिलकर प्लान बना रहे थे, हम चारों मिलकर ओगा पर अटैक करते हैं और उसे हरा देंगे, फिर हमारा रैंक सबसे ऊपर हो जाएगा। जैसे ही वो चारों नर्स ऑफिस में जाते हैं वो तीनों चौंक जाते हैं। वहाँ पर दो बंदे बर्फ में जमे हुए थे और अंदर से काफी सारी आवाजें आ रही थी। वो चारों डरे हुए थे, लेकिन शिमोकावा कहते कि मैं अंदर जाता हूँ। अंदर देखकर शिमोकावा बहुत ज्यादा डर जाता है। सनाडा ब्रदर्स कहते हैं कि तुम्हें क्या हुआ, लगता है कि हमें अंदर जाना पड़ेगा। और तभी ओगा दरवाजा खोलता है और कहते हैं कि यहाँ पर तो एक पेशेंट है, चलो तुम्हें ट्रीट किया जाए, और अंदर खींच लेता है। सनाडा ब्रदर्स और भी ज्यादा डर जाते हैं। आबे आकर कहते हैं कि यहाँ पर क्या हुआ। सनाडा ब्रदर्स दरवाजा खोल कर देखते हैं, अंदर शिमोकावा की हालत खराब थी। और ओगा कहते हैं कि तुम दोनों भी अंदर आ जाओ, तुम दोनों को भी ट्रीट किया जाए। और अंदर से सनाडा ब्रदर्स और गुड नाइट शिमोकावा के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। आबे बहुत से डरा हुआ था, लेकिन आबे धीरे से आगे जाता है और दरवाज़ा खोल कर देखता है। आबे की नज़र सीधे फुरुची पर जाती है और आबे शर्माने लगता है और कहता है कि ये नर्स तो कितनी ज़्यादा क्यूट है। ओगा कहता है कि हमारे पास तो एक और पेशेंट आ गया और आबे को उठाकर अंदर फेंक देता है। अंदर सनाडा ब्रदर्स, गुड नाइट शिमोकावा और चिड़िया की हालत खराब थी। नेक्स्ट दिन में उन चारों की हालत खराब हो जाती है और फुरुची कहते हैं कि यहाँ पर तो हम कुछ भी नहीं कर पाए, चलो सब कुछ उड़ा देते हैं। ओगा कहते हैं कि बेवकूफ़ मत बनो, वैसे बेलजुबे के सर के ऊपर क्या है? सिस्टम कहते हैं कि होली लाइट है, ये होली लाइट जिस भी पेशेंट के ऊपर गिरेगी वो पेशेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ओगा कहते हैं कि यार तुम्हें पहले बताना चाहिए था ना, और साथ ही आगे बढ़ते हुए होली लाइट को ऑन करता है। जैसे ही होली लाइट उन चारों के ऊपर गिरती है वो चारों ठीक हो जाते हैं। सिस्टम कहते हैं कि बढ़िया काम किया, गेम खत्म हो चुका है। और इसी के साथ वो तीनों के तीनों नॉर्मल फॉर्म में आ जाते हैं। ओगा का जैबुल सिंबल भी कम हो जाता है। आबे उठ जाता है और कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, और अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। ओगा का पैर उस एक्सप्लोजन पर लग जाता है और वो एक्सप्लोजन एक्टिवेट हो जाता है और एक ब्लास्ट होता है। और ब्लास्ट होने के बाद ओगा का जैबुल सिंबल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। ओगा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहते हैं कि सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, और उन चारों की दे दनादन कुटाई करता है। उसके बाद ओगा घर पर आता है। हिल्डा कहती है कि ऐसा लगता है कि डीमन लॉर्ड के फादर का रोल तुम अच्छे से निभा रहे हो। ओगा कहते हैं अगर मैं चाहूँ तो सब कुछ कर सकता हूँ, है ना बेलजुबे? और वो दोनों हंसने लगते हैं। तो कैसे वाला एपिसोड खत्म होता है। Bye bye, see you. Episode seven की स्टार्टिंग में हमें हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है। हिमेकावा और कांजाकी एक साथ टोकरी के अंदर हाथ डालते हैं और कांजाकी कहते हैं कि चश्मित अपना हाथ हटा ले। हिमेकावा कहते हैं कि बताओ मैं एक केला कितने रुपयों में खरीद सकता हूँ, और कांजाकी कहते हैं कि पूरे तीन मिलियन। हिमेकावा बहुत गुस्सा हो जाता है और कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है मैं इतना महंगा केला खरीदूंगा। और तभी यहाँ पर शिरोयामा और में आ जाते हैं। नासुमे कहते हैं क्या मैं किसी हॉस्पिटल के कमरे में हूँ और कांजाकी कहते हैं कुनाइडा वापस आ चुके हैं। मेरे ख्याल से इसे कुनीडा कहते हैं, पर मैं कुनाइडा कहना पसंद करूंगा। नासुमे कहते हैं कि पहले से भी ज्यादा ताकतवर हो चुके हैं, कल उसने नॉर्थ कांटो पर भी कब्जा कर लिया है। कांजाकी कहते हैं कि वो एक लड़की है, वो सियामा हाई स्कूल पर कब्जा नहीं कर सकती। और नासुमे कहते हैं कि फिर भी उसे हराना आसान नहीं है, फर्स्ट ईयर के अंदर ही वो इतनी ज्यादा ताकतवर थी कि सारी लड़कियों को अपनी तरफ कर सके। हिमेकावा कहते अगर बात आगे बढ़ी तो उससे जितना मुश्किल होगा। और कांजाकी कहते कि मुझे याद है एक बार तुम्हारी उसके साथ फाइट हुई थी और तुम धूम दबा के भागे थे। और हिमेकावा कहते हैं कि मैं भला एक लड़की के साथ फुल पावर से थोड़ी फाइट करूंगा। और कांजाकी कहते हैं कि बकवास, तुम झूठ बोल रहे हो। और नासुमे कहते हैं कि फिलहाल तोजा का ग्रुप इस यामा हाई स्कूल पर कब्जा नहीं कर सकता, इस यामा हाई स्कूल ओगा के हाथों में है। और वो दोनों जाने लगते हैं और कांजाकी और हिमेकावा कमरे के अंदर ही ऐसे ही फाइट करने लगते हैं। सीन चेंज होता है, ओगा के डैड बेलजुबे के साथ खेल रहे थे और कहते हैं कि मैं तुम्हारे ग्रैंड पा हूँ, चलो मेरे साथ खेलो। ओगा की मॉम कहते हैं कि बेलजुबे ज़्यादा स्माइल नहीं करता ना। और ओगा की सिस्टर कहते हैं क्योंकि ये ओगा का बेबी है। वैसे हिल्डा भी ज़्यादा स्माइल नहीं करती। बेलजुबे जल्दी बोर होने लगता है और डैड कहते हैं कि तुम बोर हो रहे हो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ एक असली मर्द कैसा होता है, और फुल स्पीड में दौड़ता है और घसीटते हुए आगे जाता है। मुझे नहीं पता कि इसका क्या मतलब है, लेकिन डैड को लगता है कि बेलजुबे को मजा आया, पर बेलजुबे को बिल्कुल भी मजा नहीं आया होता है। बेलजुबे अपना चेहरा मोड़ लेता है और डैड वहीं पर रोना शुरू कर देते हैं। मॉम कहते हैं कि होगा तुम्हें पार्क डेब्यू करना चाहिए। और सिस्टर कहते हैं कि काफ़ी अच्छा आइडिया है, बेलजुबे के उसकी उम्र के दोस्त मिलेंगे। और हिल्डा कहते हैं कि पार्क डेब्यू क्या होता है। और मॉम कहते हैं कि पार्क डेब्यू वो होता है जिसमें सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को लेकर पार्क में आते हैं और आपस में बातें करते हैं, सलाह लेते हैं और बच्चे नए नए दोस्त बनाते हैं। वैसे मेरा पार्क डेब्यू बहुत ज़्यादा बुरी तरह से फेल हो गया था क्योंकि ओगा काफ़ी लड़ाकू बंदा था और किसी चीज़ से भी डरता नहीं था। उसने सभी बच्चों को काफ़ी डरा दिया था। सिस्टर कहते हैं कि हिल्डा तुम्हें भी ओगा के साथ जाना चाहिए और मॉम भी यही सलाह देती है। सिस्टर कानों को पकड़ते हुए कहती है कि तुम पार्क डेब्यू जरूर करोगे और हिल्डा को अपने साथ ले जाओगे, लेकिन हिल्डा बेलजुबे को ओगा को दे देती है और कहते हैं कि मुझे कुछ काम है इसलिए तुम अकेले जाना, और एक अजीब सा कारण बताती है जो ओगा बिल्कुल भी नहीं समझ पाता और वैसे मैं भी नहीं समझ पाया तो मैं कैसे ही समझाऊंगा। उसके बाद ओगा फुर्ची के साथ बैठा होता है और फुर्ची कहते हैं कि तुमने मुझे क्यों बुलाया, और ओगा कहते हैं कि सिंपल सी बात है सपोर्ट के लिए। और फुर्ची कहते हैं मेरे पास फालतू का टाइम नहीं है। और ओगा कहते हैं कि वैसे मुझे पार्क डेब्यू किस तरह से करना चाहिए, और फुर्ची को सोचने लगता है और कहते हैं कि पार्क डेब्यू यानी कि बहुत सारी मॉम आएंगी और उन सारी मॉम से मैं बातें कर पाऊंगा। होगा तो मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो, अच्छा हुआ कि तुमने मुझे बुलाया, मुझे काफ़ी ज़्यादा मजा आएगा, मैं सारी मॉम से बातें करूंगा। फुर्ची जल्दी से पार्क में चले जाते हैं बहुत सारी मॉम से बातें करने के लिए। होगा कहते हैं कि फुर्ची किसी काम का नहीं, और बेलजुबे एक बंदे को दिख रहा था जो अपनी बेटी के साथ खेल रहा था और बेलजुबे इशारा करता है। होगा कहते हैं कि इसका मतलब तुम्हें भी खेलना है तो ठीक है मैं तुम्हें उछालता हूँ, और बहुत ज़्यादा जोर से उछालता है। बेलजुबे बहुत दूर चले जाता है। ओगा घबरा जाता है और कहते हैं कि वो तो पंद्रह मीटर से ज़्यादा दूर चले जाएगा, मुझे जल्दी से उसके पास जाना पड़ेगा, और भागते हुए उसका पीछा करने लगता है। कुछ लड़के आपस में बातें कर रही थी एक अजीब से बंदे के बारे में, यानी कि ओगा के बारे में। एक लड़की कहती है कि डरावना बंदा है जो अपने छोटे बच्चे को हमेशा बिना कपड़ों के रखता है। और पास ही में एक लड़की जा रही थी, वो तीनों लड़के कहती कि हाय कुनाइडा, तुम दोबारा से पार्क में आई। कुनाइडा भी उन तीनों को हाई करती है और तीनों में से एक लड़की कहती है कि आखिर वो लड़की है कौन, और दूसरी लड़की कहती है कि फिफ्थ ब्लॉक की पुंजारी की बेटी है, ये सिर्फ सत्रह की है लेकिन उसका एक बेबी है। उन तीनों की बातें कुनाइडा सुन रही थी और कुनाइडा कहती कि मेरा छोटा भाई है ना कि बेबी। कुनाइडा उन तीनों को बताने के लिए पीछे मुड़ती है, लेकिन कुनाइडा को सामने बेलजुबे दिखता है। कुनाइडा पूरी शॉक्ड हो जाती है। ओगा फुल स्पीड में दौड़ते हुए आता है और बेलजुबे को पकड़कर बचा लेता है। ओगा कहते हैं कि आखिरकार मैंने समय रहते तुम्हें पकड़ लिया, नहीं तो मेरे को इलेक्ट्रिक झटका लगता। और तीनों लड़कियां बातें करने लगती है, ये तो वही खतरनाक बंदा है, ये तो चाइल्ड अब्यूज है। ओगा कहते हैं मेरे पास यही टाइम है पार्क डेब्यू करने का, बेलजुबे जल्दी से स्माइल करो। और बेलजुबे की स्माइल कतई जहरीली थी और साथ ही ओगा की स्माइल भी। वो तीनों लड़कियां बहुत ज़्यादा डर जाती है। ओगा कहती है कि हेलो लड़कियों, और वो तीनों लड़कियां और भी ज़्यादा डर जाती है। ओगा कहती है कि शायद बेलजुबे तुमने अच्छे से स्माइल नहीं की है, दोबारा से स्माइल करो। और बेलजुबे अपनी स्माइल को डरावनी कर लेता है और ओगा भी अपनी स्माइल को डरावनी कर लेता है। वो तीनों लड़के वहाँ से झटके से भाग जाती है। ओगा कहती है तीनों यहाँ से क्यों भागी, और कुनाइडा ओगा के पास आती है और उसे हेलो कहती है। ओगा कहती है कि प्लीज़ मेरे साथ करो। कुनाइडा शर्माने लगती है और कहती है क्या इसने मुझे कन्फेस किया, लगता है कि मुझे पसंद करता है, ये बंदा तो काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, लेकिन ये बच्चा मुझे क्यों घूर रहा है। और साथ ही कुनाइडा लेफ्ट मुड़ती है और बेलजुबे भी लेफ्ट मुड़ता है, कुनाइडा राइट मुड़ती है, बेलजुबे भी राइट मुड़ता है। कुनाइडा कहती है कि वैसे हम अभी मिले हैं, मैं तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानती। ओगा कहती है कि मैं भी तो तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानता। इससे तो कुनाइडा और भी ज़्यादा शर्माने लगती है। और ओगा कहती है कि मैंने कहा ना मेरे साथ पार्क डेब्यू करो। कुनाइडा का पूरा मुंह उतर जाता है और अपने मन में कहती कि मेरे साथ करो, इसका मतलब पार्क डेब्यू से था। वो दोनों एक टेबल पे बैठ जाते हैं और कुनाइडा कहती है कि तुम इस तरह से पार्क डेब्यू नहीं कर सकते। रोगा कहते कि मैंने पार्क डेब्यूट कभी नहीं किया, प्लीज़ मुझे समझाओ और मुझे सिखाओ। कुनाइडा कहती पार्क डेब्यूट करना आसान नहीं है और अपने मन में कहती कि मैंने भी कभी भी पार्क डेब्यूट नहीं किया, इस बार ये डायरी मेरी मदद करेगी। राउंड वन, कुनाइडा कहती कि इंट्रोडक्शन शुरुआत करते हैं। ओगा और बेलजुबे को देखने के बाद कुनाइडा कहते कि राउंड टू, बातें करने के लिए अच्छे टॉपिक ढूंढो, जैसे कि बच्चों के कपड़े के बारे में और डायपर्स के बारे में। ओगा कहते हैं कि मेरे पास यही डायपर्स है, ये वाली मैजिकल डायपर्स। कुनाइडा कहती है तुम्हारे पास इतनी वैल्यूएबल डायपर्स है, और थोड़ा सा जोर से कहती है तुम्हारे पास तो मैजिकल डायपर्स है। और तीन लड़के ये बात सुन लेती है और जल्दी से ओगा के पास आ जाती है और कहती है तुम्हारे पास ये वैल्यूएबल डायपर कहाँ से आई, तुमने कहाँ से खरीदी, ये मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। ओगा कहते हैं कि ड्रग स्टोर में रॉबरी हुई थी और मैंने सारे रॉबर्स को कूट डाला, इसलिए स्टोर के मालिक ने मुझे ज़िंदगी भर सप्लाई देने का वादा किया है। वो तीनों लड़कियां जब रोबर्स की बात सुनती है वो तीनों लड़कियां वहां से भाग जाती है। राउंड थ्री, कुनाइडा कहते हैं कि बच्चों के खिलौने के बारे में बात करो और कहो कि एक साथ खेलते हैं। और रोका कहते हैं कि मेरे पास तो कोई भी खिलौना नहीं है और पता नहीं कहाँ से यहाँ पर बातिम टपकता है और कहता है कि जेंटलमैन का काम होता है लोगों की मदद करने का। कुनाइडा कहते हैं कि ये बंदा आखिर है कौन, और बातिम कहते हैं कि मेरा नाम बाथिम है, आपसे मिलकर अच्छा लगा। और कुनाइडा भी झुक कर कहते हैं कि आपसे मिलकर अच्छा लगा। और तभी बाथिम ओगा के लिए एक डरावना खिलौना निकालती है और खिलौना निकालते समय वो तीनों लड़कियां बाथिम को देख लेती है। बाथिम खिलौने को कुनाइडा को दे देता है और कुनाइडा तीनों लड़कियों से कहती है अगर आप लोग चाहे तो खिलौनों से खेल सकते हैं। और बाथिम एक और खिलौना निकालता है और कहते हैं कि इस खिलौने को भी आप ले सकते हैं। और तब भी कुनाइडा के हाथ में जो खिलौना था वो हलचल करने लगता है। वो तीनों लड़कियां बहुत ज़्यादा डर जाती है और वहाँ से भाग जाती है। कुनाइडा कहते हैं कितने अजीब लोग है। ओगा कुनाइडा के हाथ पकड़ लेता है और कहते हैं खिलौने से भी ज़्यादा ज़रूरी बात मैं तो ये बोलने वाला हूँ। और कुनाइडा दोबारा शर्माने लगती है और कहती है कि हम तो अभी अभी मिले हैं और मैं तुम्हारे बारे में ज़्यादा कुछ जानती भी नहीं।
ओगा कहते कि बेलजुबे चलो उसके साथ फाइट करो। ओगा कहते कि ये पार्क डेब्यूल मैच। कुनाइडा कहते कि तुम इसकी बात कर रहे थे। बातिम भी आ जाता है। ओगा और बातिम दोनों मिलकर बेलजुबेब को चेयर करने लगते हैं और इसे देखकर कुनाइडा भी अपने छोटे भाई कोता को चेयर करने लगती है और आखिरी में कोता ही जीतता है और बेलजुबेब हार जाता है। हारने के बाद बेलजुबेब रोने जैसी शकल बना लेता है और ओगा कहते हैं कि बेलजुबेब तुम कैसे हार सकते हो। बातिम कहते हैं कि फुरुची मुसीबत में है, मुझे जाना पड़ेगा। ओगा कहते हैं कि मीट रुको और बातिम दौड़ कर आता है और उसे एक मेंढक देता है और कहते हैं कि इसे दबाओ। ओगा जैसे ही उसे दबाता है एक ब्लास्ट होता है और बातिम कहते हैं कि तुमने देखा ना, इसका मतलब इसको नहीं दबाना है, नहीं तो ब्लास्ट होगा। ओगा बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और तब तक बेलजुबेब और कोता कहीं पर चले गए थे। ओगा कहते हैं मुझे उन दोनों को ढूंढना पड़ेगा, तुम उस तरफ ढूंढो, मैं इस तरफ ढूंढता हूँ और ढूंढने लगता है और तभी बातिम आता है और कहते हैं कि पाँच मीटर दूर है, उसके बाद दस मीटर दूर है, अब एक वार्निंग देना चाहता हूँ चौदह मीटर दूर है। ओगा गुस्सा हो जाता है और उसकी कुटाई कर देता है। बातिम दूर जाकर गिरता है और फाइनली ओगा को दोनों ही मिल जाते हैं। कुनाइडा कर अपने मन में कहते हैं कि ये बंदा बुरा नहीं है। उन तीनों में से एक लड़की ऑफिसर को ले आती है और कहते हैं कि उसके साथ जो बंदा था वो बीच में से कट गया था और ये बंदा भी काफ़ी खतरनाक है। ऑफिसर को उस लड़की पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता है। ऑफिसर की नज़र जब कुनाइडा पर जाती है, ऑफिसर कहता है कि ये लड़की तो कितनी ज़्यादा क्यूट है, कुछ तो फायदा हुआ यहाँ पर आने का। ऑफिसर आकर कहता है कि तुम वही बंदे हो ना, और उसे घूरने लगता है। और ऑफिसर कहता है कि तुम इस बच्चे को कपड़े क्यों नहीं पहनाते, और मैंने सुना कि तुम चाइल्ड अब्यूज़ करते हो। और ओगा कहते हैं कि बच्चा मेरे साथ अब्यूज़ करता है, मैं नहीं। ऑफिसर अपने मन में कहते हैं दिखने से ही कमीना लग रहा है। ऑफिसर कहते हैं तुम्हें मेरे साथ स्टेशन चलना पड़ेगा। और कुनाइडा कहते हैं तुम किसी को बिना सबूत के कहीं पर भी नहीं ले जा सकते। और ऑफिसर कहते हैं कि तुम्हें इससे क्या लगता है कि तू इस बंदे के साथ है, मुझे लगा कि तू एक अच्छी लड़की है तो इसके साथ है, यानी कि तू भी इसी की तरह होगी, बताओ तुम कितने साल की हो। और कुनाइडा कहती है मैं सत्रह की हूँ। और ऑफिसर कहते हैं कि सत्रह की होकर ये सब कुछ, ये कितनी गंदी बात है, और तुम्हारे पास तो एक बच्चा भी है, तुम इस बंदे के साथ टाइम बर्बाद कर रही हो। इन सारी बातों से कुनाइडा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था और तभी ओगा उसे एक जोरदार लात मारता है। और ऑफिसर कहते हैं मैं तुम्हें जेल में डाल दूंगा और चाबी को कहीं दूर फेंक दूंगा, तुमने एक पुलिस ऑफिसर पर अटैक किया है। और ओगा उसे उठा लेता है और कहते हैं कि मैं तुम्हें ही दूर फेंक दूंगा और साथ ही कचरे के डिब्बे में डाल देता है। वो तीनों लड़कियां डरी पड़ी थी। ओगा कहते हैं कि बाय बाय, फिर मिलते हैं और वहां से चले जाता है। और कुनाइडा कहते हैं कि उसने तो अपना नाम भी नहीं बताया। और कुनाइडा अपनी जगह पर जाती है जहाँ पर बहुत सारी लड़कियां कुनाइडा के साथ ही थी। दो लड़के कुनाइडा के पास आती है और कहती है कि आप रेड टेल्स के लीडर है, आपको किसी बच्चे को घुमाने के लिए नहीं जाना चाहिए। कुनाइडा अपना चश्मा उतार कर लीडर वाले कपड़े पहन लेते हैं। तो गाइस वाला एपिसोड खत्म होता है। बाय बाय, सी यू.